Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम October थर्ड वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। When is the World Standards Day celebrated? विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है October 14। आपको जाना चाहिए हर साल 14 October को वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे या फिर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। साल 2023 में इस वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे का थीम है shared vision for a better world, incorporating sustainable development goal for good health and wellbeing. आपको जाना चाहिए वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है International Electrotechnical Commission, International Organisation for Standardization and International Telecommunication Union के द्वारा। When is the International Day of Rural Women celebrated? अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा October 15। आपको जाना चाहिए हर साल 15 October को International Day of Rural Women celebrate किया जाता है। 15 October 2008 को पहली बार International Day of Rural Women observe किया गया था और साल 2023 में इस डे का थीम है rural women cultivating good for all. What is the theme for 2023 World Food Day? 2023 विश्व खाद्य दिवस की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा water is life, water is food, leave no one behind. आपको जानना चाहिए कि वर्ल्ड फूड डे ये हर साल 16 October को मनाया जाता है, क्योंकि 16 October 1945 को जो यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है food and agriculture organisation, FAO जिसे बोलते हैं, इसकी स्थापना हुई थी।
फाओ ने साल 1979 में ये डिसाइड किया कि वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर को मनाएंगे। 2023 में इस वर्ल्ड फूड डे का थीम है water is life, water is food, leave no one behind. जैसा कि मैंने आपको बताया कि फाओ की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई। इसका हेडक्वार्टर्स रोम, इटली में, ये कई बार पूछते हैं। और हाल ही में उड़ीसा पीसीएस का एग्ज़ाम हुआ अभी 15 तारीख को, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, फाओ का स्थापना जो वर्ष है वो पूछा गया था। बाकी आपको जानना चाहिए इसका मोटो है फाओ का, लेट there be bread. देखिए जो ये पीसीएस वाले पेपर हुए ना अभी हाल ही में, राजस्थान पीसीएस का पेपर हुआ, जम्मू कश्मीर पीसीएस का पेपर हुआ, मध्य प्रदेश पीसीएस का पेपर हुआ, ये उड़ीसा पीसीएस का पेपर हुआ। इसमें जो भी Current Affairs पूछे गए हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप चाहे बैंक के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, Current Affairs तो सेम ही रहता है, ठीक है। तो अगर आपको मिल जाए तो अच्छी बात है, ये ये वाले पेपर इनमें आप Current Affairs देख लिया, आपको भी पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी है और क्या चीज़ें आप मिस कर रहे हैं। क्योंकि उड़ीसा पीसीएस का अगर आप देखेंगे उसमें एक्सरसाइज वगैरह भी पूछी गई हैं, डिफेंस मिलिट्री एक्सरसाइज, तो आपका थोड़ा रिवाइज भी हो जाएगा, आपको मालूम भी चल जाएगा कि कुछ चीज़ आपने छोड़ी तो नहीं है। Ircon International Limited and RITES Limited are both central public sector enterprises under which government ministry. Ircon International Limited और राइट्स लिमिटेड दोनों केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम किस सरकारी मंत्रालय के अंतर्गत है? सही आंसर ऑप्शन बी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज। आपको जाना चाहिए Ircon International Limited and RITES Limited दोनों ही सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हैं अंडर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज और दोनों को ही नवरत्न का स्टेटस दिया गया है। इरकॉन फिफ्टींथ नवरत्न कंपनी बनी है, वहीं राइट्स लिमिटेड सिक्सटींथ नवरत्न कंपनी बनी है। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इन्हें ये नवरत्न स्टेटस दिया है दोनों ही सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को। इरकॉन की अगर हम बात करें, इसके chairman and managing director Yogesh Kumar Mishra हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। राइट्स के जो सीएमडी है, chairman and managing director Rahul Mittal है, हेडक्वार्टर्स गुड़गांव में है। Who is the only Indian PSU included in the Forbes World Best Employers 2023 list? Forbes की विश्व सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2023 सूची में शामिल एकमात्र भारतीय पीएसयू कौन है? सही आंसर ऑप्शन सी है एनटीपीसी। आपको जाना चाहिए इंडिया की largest integrated energy conglomerate NTPC Limited, ये वर्ल्ड की जो बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 लिस्ट है जिसे फोर्ब्स ने जारी किया है, इसमें अपनी जगह इसने बनाई है। तो टोटल 700 कंपनीज को जो है इस फोर्ब्स के लिस्ट में जो है नामित किया गया है, उनमें से एनटीपीसी की रैंक है 261 और ये इकलौती इंडियन पीएसयू है जो फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स लिस्ट में शामिल है। अगर हम बात करें पहले नंबर पर तो सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स है, दूसरे नंबर पर माइक्रोसॉफ्ट है, तीसरे पर अल्फ़ाबेट है, चौथे पर एप्पल है और पांचवें पर है फेरारी।
Which writer has been presented with the Saraswati Samman 2022? किस लेखक को सरस्वती सम्मान 2022 प्रदान किया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है शिवा शंकरी। आपको जाना चाहिए तमिल राइटर शिवा शंकरी, इनको सरस्वती सम्मान 2022 दिया गया है इनकी बुक सूर्यवंशम के लिए। ये अवार्ड जिसे कि इंस्टीट्यूट किया गया है के के बिरला फाउंडेशन ने, प्रेजेंट किया गया former union minister M Veerappa Moily के द्वारा और 15 लाख रुपए की प्राइज मनी इसमें दी जाती है। तो जो सिलेक्शन कमेटी थी जिन्होंने इनका नाम चुना, इस सिलेक्शन कमेटी की अध्यक्षता फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज अर्जन कुमार सेखरी द्वारा की गई। सरस्वती सम्मान के बारे में आप सभी जानते हैं, one of the most prestigious award जो कि हर साल दिया जाता है इंडियन सिटीजन को जिसका कोई वर्क हो किसी भी इंडियन लैंग्वेज में या फिर जो शेड्यूल 8 की लैंग्वेजेस हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, और पिछले 10 साल में वो पब्लिश हुआ हो। अब तक 32 अवार्ड्स दिए जा चुके हैं Saraswati Samman. What is the total value of the India Japan fund? हाल ही में लॉन्च हुए भारत जापान फंड की कुल राशि कितनी है? सही आंसर ऑप्शन डी है 600 मिलियन यूएस डॉलर। देखिए national investment and infrastructure fund यानी कि NIIF, इसने Japan bank for international cooperation यानी कि JBIC के साथ कोलेबरेट किया है और 600 मिलियन यूएस डॉलर का एक इंडिया जापान फंड लॉन्च किया है, जिसमें कि जो JBIC है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये एंकर इन्वेस्टर्स हैं। तो ये जो एन आई एफ एफ, ये जो एन आई आई एफ है ये इसका फर्स्ट बायलेटरल फंड है। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंट्रीब्यूट कर रही है 49% और बाकी का 51% कंट्रीब्यूट किया जा रहा है JBIC के द्वारा यानी कि Japan bank for international cooperation. इस फंड को मैनेज किया जाएगा एन आई आई एफ लिमिट के, लिमिटेड के द्वारा और इसको सपोर्ट करेगा JBIC IG। The India-Japan Fund will focus on investing in environmental sustainability and low carbon emission strategy and aims to play the role of being a partner of choice to further enhance Japanese investment into India. The Government of India notified the constitution of the National Turmeric Board. What is India's rank in the world in terms of producing turmeric? Bharat सरकार ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन को अधिसूचित किया। हल्दी उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सही आंसर ऑप्शन बी है फर्स्ट। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में नेशनल टर्मरिक बोर्ड की स्थापना की है और जो टर्मरिक है या टर्मरिक प्रोडक्ट्स हैं हमारे देश में, उनकी डेवलपमेंट के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए ये बोर्ड बनाया गया है। अगर हम इस बोर्ड के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एक चेयरपर्सन होगा जिसे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया जाएगा और ministry of AYUSH, department of pharmaceuticals, agriculture and farmers welfare, commerce and industry, यहाँ से मेंबर्स लिए जाएंगे और जो सीनियर स्टेट गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं from 3 states rotation basis पर वो लिए जाएंगे।
और इसमें जो स्टेट की नेशनल स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे भी लोग ले जाएंगे और सेक्रेटरी भी होगा इसमें एक, जिसे डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स अपॉइंट करेगा। आपको जानना चाहिए कि Bharat largest producer, consumer and exporter है टर्मरिक का पूरे वर्ल्ड में। जो हमारे देश में लार्जेस्ट टर्मरिक प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं वो महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, कर्नाटक है एंड तमिलनाडु है। आपको जानना चाहिए India has more than 62% share of world trade in turmeric. और भारत का जो ज़्यादातर टर्मरिक एक्सपोर्ट होता है वो Bangladesh, UAE, USA and Malaysia में होता है। अभी इस बोर्ड की स्थापना के साथ ही भारत का टारगेट ये रहेगा कि 2030 तक जो हमारा टर्मरिक एक्सपोर्ट है उसकी वैल्यू 1 बिलियन यूएस डॉलर हो जाए। Which organizations collaborated to develop the R21 Matrix M malaria vaccine? R21 Matrix M malaria vaccine विकसित करने के लिए किन संगठनों ने सहयोग किया? सही आंसर ऑप्शन सी है University of Oxford and Serum Institute of India. आपको जाना चाहिए R two one matrix M malaria vaccine जिसे University of Oxford and Serum Institute of India द्वारा डेवलप किया गया है, जिसमें नोवावैक्स की जो एडजुवेंट टेक्नोलॉजी है उसको यूज़ किया गया है। इसे डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा रिकमेंड किया गया है यूज़ के लिए, है ना। हाल ही में जिसकी जो सेफ्टी, क्वालिटी और इफेक्टिवनेस स्टैंडर्ड्स जो है प्रॉपर पाए गए। Serum Institute of India already 100 million doses per annum की प्रोडक्शन कैपेसिटी स्टैब्लिश कर चुकी है। इसके लिए इस वैक्सीन को डेवलप किया है Jenner Institute at Oxford University and Serum Institute of India. इनको सपोर्ट किया है European and developing countries clinical trial partnership के द्वारा। वेलकम ट्रस्ट और यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने भी इसमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। आपको जानना चाहिए फिलहाल R two one matrix M malaria vaccine को लाइसेंस मिल चुका है कि ये घाना, नाइजीरिया एंड बुर्किना फासो में यूज़ की जा सकती है। What was the gross goods and service tax collection in September? सितंबर में सकल वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी संग्रह कितना रहा? सही आंसर ऑप्शन डी है 1.62 ट्रिलियन रुपीस। देखिए goods and service tax GST collection जो है सितंबर के महीने में 10.2% से बढ़ा है और कितना हुआ 1.62 ट्रिलियन रुपीस को पार कर गया। एग्जैक्ट वैल्यू अगर हम देखें तो 1,62,712 करोड़ रुपए रहा है। और ऐसा चौथी बार हुआ है इस करंट फाइनेंशियल ईयर में कि 1.6 ट्रिलियन रुपीस के आंकड़े को पार कर गया। बाकी इसमें आप देख सकते हैं कि सी जी एस टी कितना रहा, एस जी एस टी कितना रहा, आई जी एस टी कितना रहा, एस एस कितना रहा है। जी एस टी कलेक्शन जो फर्स्ट हाफ है हमारे इस फाइनेंशियल ईयर का, उम्मीद की जा रही है कि 11% की ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी और 9.92 ट्रिलियन रुपीस का ये होगा।
जब ग्रोथ की बात करते हैं ना कि इतने प्रतिशत ग्रोथ, तो इसका मतलब हम सेम पीरियड में पिछले साल से कंपेयर कर रहे हैं। Thal Kedar forest will be the first biodiversity heritage site of which state? Thal Kedar one किस राज्य का पहला जैव विविधता विरासत स्थल होगा? सही आंसर ऑप्शन सी है, बी है, Uttarakhand. Right answer is option B, Uttarakhand. आपको जाना चाहिए थल केदार फॉरेस्ट जो कि पिथौरागढ़ उत्तराखंड में है, ये उत्तराखंड की फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट होगी। कुमाऊं हिमालयाज में आते हैं, टेम्परेट फॉरेस्ट हैं, और अब इनको जब बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज टैग मिल जाएगा तो यहाँ की जो इकोलॉजी है, ठीक है, जो लैंडस्केप है, वो भी सुरक्षित रहेगी अंडर द बायोडाइवर्सिटी एक्ट। अच्छा, उत्तराखंड से ही संबंधित एक और महत्वपूर्ण Current Affairs देखेंगे। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बयालीस सौ करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी है पिथौरागढ़ उत्तराखंड में, और हाल ही में इन्होंने इसी दौरान पार्वती कुंड जो कि पिथौरागढ़ है और जागेश्वर टेम्पल जो कि अल्मोड़ा में है, दोनों ही उत्तराखंड में, यहाँ पर भी इन्होंने विजिट किया। तो महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। पार्वती कुंड कहाँ पर है? पिथौरागढ़ उत्तराखंड। जागेश्वर टेम्पल्स कहाँ है? Almora Uttarakhand. What is the amount of the monetary penalty imposed by RBI on Union Bank of India? RBI द्वारा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया पर लगाए गए मौद्रिक दंड की राशि कितनी है? सही आंसर ऑप्शन ए है वन करोड़ रुपीस। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक करोड़ रुपए का मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया पर for non compliance with directions issued by RBI on loans and advances, statutory and other restrictions. RBI ने चौंसठ लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है आरबीएल बैंक लिमिटेड पर। रीजन आप देख सकते हैं, आरबीआई ने साढ़े आठ लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है बजाज फाइनेंस लिमिटेड पुणे महाराष्ट्र पर। आरबीआई ने 5.39 करोड़ रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड पर। अब देखिए, जो एक तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया वाला हो गया, एक आरबीएल बैंक और एक ये पेटीएम पेमेंट्स बैंक वाला। अब ये महत्वपूर्ण रहेंगे। आप कहते हैं ना कि इतने सारे हो जाते हैं, कैसे याद रखें, तो अब जो इस तरह के आते हैं ना, यूनियन बैंक पर लग गया, आरबीएल बैंक पर हो गया, पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर हो गया, ये महत्वपूर्ण रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए। और जो ये कोऑपरेटिव बैंक पर लगते रहते हैं, ये तो इतने सारे इकट्ठे हो गए हैं, ठीक है, तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते वो। हालांकि हमें तो देखिए कराना ही है ताकि कुछ भी छूटे ना, पर ये मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये महत्वपूर्ण रहेगा। Union Bank of India, RBL bank, Paytm payments bank. वहीं आरबीआई ने चार लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है अन्ना साहेब मगर सहकारी बैंक लिमिटेड पुणे महाराष्ट्र पर। आरबीआई ने एक दशमलव दो जीरो लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Finquest financial solution private limited Mumbai पर। आरबीआई ने एक लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Jawahar urban cooperative bank limited Palghar Maharashtra पर। वहीं आरबीआई ने एक लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Janata urban cooperative bank limited by Maharashtra पर। साथ ही आपको जानना चाहिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक स्कीम ऑफ अमलगमेशन को सैंक्शन किया है। यह है Suvikas people's cooperative bank limited Ahmedabad Gujarat और Kalupur commercial cooperative bank limited Ahmedabad Gujarat के बीच। तो जो भी ब्रांचेज हैं Suvikas people's cooperative bank limited Ahmedabad Gujarat की, अब वो फंक्शन करेंगी as a branches of the Kalupur commercial cooperative bank limited Ahmedabad की तरह।
K S Sachidanand Murthy who passed away recently was known for his contributions in which field? K S Sachidanand Murthy जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए जाने जाते थे? सही आंसर ऑप्शन डी है जर्नलिज्म। देखिए जाने माने जर्नलिस्ट के एस सच्चिदानंद मूर्ति 68 की एज में इनका निधन हो गया। ये मलयाला मनोरमा ग्रुप में भी इन्होंने कार्य किया है, द वीक में भी इन्होंने कार्य किया है। और ऑबिचुरीज देख लेते हैं। American celebrity chef Michael Cirillo, इनका भी हाल में 61 की एज में निधन हो गया। British screen writer and director Terence Davies, इनका हाल में 77 की एज में निधन हुआ। पद्मश्री अवार्डी दयाभाई शास्त्री, ये संस्कृत स्कॉलर रहे हैं और ब्रह्म, ब्रह्मर्षि संस्कृत महाविद्यालय नांदेड़ इसके फाउंडर हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है। Former union health minister and senior Bharatiya Janata Party leader Sartaj Singh, इनका हाल ही में निधन हो गया 86 की एज में। अमेरिकन पोएट एंड नोबेल पुरस्कार विजेता, लिटरेचर में इन्हें नोबेल प्राइज मिला था 2020 में, लुइस क्लुक, इनका भी हाल ही में निधन हो गया 80 की एज में। Which union minister participated as the governor of World Bank in the 108th meeting of the Development Committee plenary in Marrakesh, Morocco? किस केंद्रीय मंत्री ने मोरक्को के मराकेश में विकास समिति की 108वीं बैठक में विश्व बैंक के गवर्नर के रूप में भाग लिया? सही आंसर ऑप्शन सी है निर्मला सीतारमन। देखिए union minister of finance and corporate affairs Nirmala Sitharaman, इन्होंने मराकेश मोरक्को में जो डेवलपमेंट कमेटी प्लेनरी की 108वीं मीटिंग हुई है, इसमें as a governor of the World Bank participate किया है। इस मीटिंग का एजेंडा रहा ending poverty on a livable planet, report to governors on World Bank evolution. ICAR IARI and which IIT signed an MOU to support incubators and startups. ICAR IARI और किस आईआईटी ने इंक्यूबेटर और स्टार्टअप्स का समर्थन करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है आईआईटी कानपुर। आपको जाना चाहिए कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है पूसा कृषि ICAR Indian agriculture research institute IARI और startup incubation and innovation centre IIT Kanpur के बीच में। Through this MOU, both the sites will provide vital support to incubator and startups, fostering their growth and success. The joint efforts will offer a conducive environment for startups to thrive and make meaningful contributions to the agriculture sector. एक और एमओयू देखेंगे हम, आरईसी जो कि महारत्न कंपनी है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ पावर, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है national informatics centre service Inc NICSI के साथ, जो कि national informatics centre ministry of information and ministry of electronics and information technology government of India के तहत आता है। इनके साथ इन्होंने एमओयू किया है। कुल मिलाकर आरईसी और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर सर्विसेज के बीच में एक एमओयू हुआ है for various information and communication technology and digital tech transformation services.
What is India's rank in the Global Hunger Index 2023? Global Hunger Index 2023 में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 111, 111। आपको जाना चाहिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 हाल ही में जारी किया गया है और out of 125 countries India ranked 111, 125 countries में भारत की रैंक 111वीं है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस हंगर इंडेक्स को नकार दिया है और जो इसमें तरीका यूज़ किया गया है उसको एरोनियस बताया है। इस इंडेक्स में भारत का स्कोर रहा है 28.7, यानी कि serious level of hunger. Even Bharat को पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका से पीछे बताया गया है और भारत अफगानिस्तान, हैती और जो 12 सब सहारन कंट्रीज हैं उनसे अच्छा परफॉर्म कर पाया है। 2023 का जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है वर्ल्ड के लिए वो 18.3 है। इस इंडेक्स के अनुसार भारत में जो है हाईएस्ट चाइल्ड वेस्टिंग रेट है 18.7%। वेस्टिंग मतलब जो चिल्ड्रन का वेट, जो वेट टू हाइट रेशियो है वो प्रॉपर नहीं होता, उसको बोलते हैं वेस्टिंग। अगर हम ऐसा रीजन देखें जहाँ पर lowest global hunger index score है तो वो यूरोप है एंड सेंट्रल एशिया है, इनका स्कोर 6 है। अगर हम देखें ऐसे रीजन जहाँ पर हाईएस्ट हंगर लेवल है तो ये साउथ एशिया है, Africa south of the Sahara है, यहाँ पर स्कोर है 27। ग्लोबल हंगर इंडेक्स पब्लिश किया जाता है एनुअल बेसिस पर by Concern Worldwide and Welthungerhilfe के द्वारा। जो ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स है ये एक टूल है जो कि हंगर को ट्रैक करता है global, regional and national levels पर, और इसमें 100 पॉइंट स्केल होता है। अगर 0 है यानी कि बेस्ट स्कोर है और 100 है तो वर्स्ट है। जितना 100 की साइड जाएंगे, मान लो 30, 40, 50, तो वो वर्स्ट होता जाएगा। जितना 0 के पास आएंगे, 0, 1, 2, 3, ठीक है, उसका मतलब जो है हंगर की प्रॉब्लम इतनी नहीं है, अच्छा स्कोर है। अच्छा, इसमें जो फॉर्मूला यूज़ किया जाता है उसमें उसके लिए जो है 4 इंडिकेटर्स यूज़ किए जाते हैं। उसमें एक तो है under nourishment, child stunting, child wasting and child mortality. When is the International Day for the Eradication of Poverty celebrated? अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है October 17। आपको जाना चाहिए हर साल 17 October को International Day for the Eradication of Poverty celebrate किया जाता है। साल 2023 में इस डे का थीम है decent work and social protection, putting dignity in practice for all. आपको जाना चाहिए एक और डे के बारे में जो कि 12 October को मनाया जाता है। इसका नाम है वर्ल्ड अर्थराइटिस डे और इसका मकसद रहता है कि लोगों में जो रूमेटिक एंड मस्कुलोस्केलेटल डिजीजेस हैं यानी कि आर एम डीज़, इनके बारे में जागरूकता फैलाना। साल 2023 में वर्ल्ड अर्थराइटिस डे का थीम रहा living with the R M D at all stages of life.
Which city hosted the sixteenth agriculture science congress? सोलहवीं कृषि विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी किस शहर ने की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, कोची। आपको जानना चाहिए कि National Academy of Agriculture Sciences N A S इन्होंने कोची केरल में सिक्सटीन्थ एग्रीकल्चर साइंस कांग्रेस को ऑर्गेनाइज किया और इस कांग्रेस को होस्ट किया गया आईसीएआर का जो इंस्टीट्यूट है Central Marine Fisheries Research Institute Kochi Kerala, इसके द्वारा। आपको जानना चाहिए इस कांग्रेस का थीम रहा transformation of agri food systems for achieving sustainable development goals. और तेरह तारीख को जब ये समिट एंड हुई तब इसमें जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स है वो दिया गया department of agriculture research and education के सेक्रेटरी डॉक्टर हिमांशु पाठक के द्वारा। The Prime Minister Narendra Modi inaugurated the one the one forty first International Olympic Committee session in which city? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में एक सौ इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है मुंबई। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मुंबई में एक सौ इकतालीसवें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी सेशन को इनोग्रेट किया है। The session provides an opportunity for interaction and knowledge sharing among the various stakeholders related to sports. आपको जानना चाहिए जो आईओसी सेशन है ये मीटिंग होती है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी मेंबर्स की और ओलंपिक गेम से संबंधित या इसके सेशन से संबंधित जो भी फ्यूचर का डिस्कशन है वो यहाँ पर होता है। आपको जानना चाहिए भारत 40 साल बाद इस मीटिंग को होस्ट किया है। इससे पहले उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने इस इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के छियासीवें सेशन को होस्ट किया था। World Health Summit 2023 took place in which city? विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 किस किस शहर में संपन्न हुआ? सही आंसर ऑप्शन सी है बर्लिन, जर्मनी। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड हेल्थ समिट 2023 हाल ही में बर्लिन जर्मनी में संपन्न हुआ और इस समिट का थीम रहा a defining year for global health action. Doctor Bharti Pravin Pawar जो कि Union Minister of State for Health and Family Welfare हैं, इन्होंने यहाँ एक हाई लेवल पैनल को भी संबोधित किया जिसका थीम रहा scaling up integration of NCDs in primary care. आपको एक और समिट के बारे में जानना चाहिए जो हाल ही में संपन्न हुई, ये थी यूनाइटेड नेशंस की क्लाइमेट एम्बिशन समिट CAS। ये यूनाइटेड नेशंस के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में संपन्न हुई और इसमें आपको जानना चाहिए जो चाइना है, यूनाइटेड स्टेट्स है और इंडिया है, तीनों का ही जो वर्ल्ड में ग्लोबल जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है इसमें 42% का जो है कंट्रीब्यूशन है और ये तीनों ही देश इस समिट में अब्सेंट रहे हैं।
In which country did External Affairs Minister S Jaishankar recently unveil the statue of Rabindranath Tagore? विदेश मंत्री एस जयशंकर ने हाल ही में किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया? सही आंसर ऑप्शन ए है वियतनाम। आपको जानना चाहिए minister of external affairs doctor S Jaishankar ये वियतनाम के दौरे पर हैं। इन्होंने इंटरनेशनल फ्रेंडशिप पार्क जो कि बाकनिन प्रोविंस वियतनाम में है, यहाँ गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का एक बस्ट, बस्ट मतलब वेस्ट तक का जो स्टैचू होता है, उसको अनवेल किया है। साथ ही इन्होंने हनोई में स्थित ट्रैन क्वाक पगोड़ा भी विजिट किया। आपको जानना चाहिए एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर ने वियतनाम के साथ एटीन्थ जॉइंट कमीशन मीटिंग को भी को चेयर किया है। वियतनाम की बात करें, कैपिटल हनोई है, करेंसी है वियतनामीज डोंग। आपको एक और मीटिंग के बारे में जानना चाहिए, India UK two plus two foreign and defence dialogue ये हाल ही में न्यू दिल्ली में संपन्न हुआ। पहला ही ये इस तरह की सबमिट हुई है या इस तरह का डायलॉग हुआ है, India UK two plus two foreign and defence dialogue. Generally हम अमेरिका के साथ इस तरह का टू प्लस टू करते हैं। Which country will be the one twenty fourth member state of the International Criminal Court ICC? कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का एक सौ चौबीसवां सदस्य देश होगा? सही आंसर ऑप्शन सी है अर्मेनिया। आपको जानना चाहिए अर्मेनिया के जो प्रेसिडेंट हैं वागन खाचतुरियन, इन्होंने रोम स्टैच्यूट को साइन कर लिया है। रोम स्टैच्यूट जो है ऐसी ट्रीटी है जो कि जिसके वजह से इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट क्रिएट हुआ और इस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को गवर्न किया जाता है। तो अब अर्मेनिया जो है इस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का वन ट्वेंटी फोर्थ मेंबर स्टेट बन जाएगा। अगर हम थोड़ी बेसिक जानकारी लें इस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की, साल 2002 में इसको स्टैब्लिश किया गया था रोम स्टैच्यूट के जरिए। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और एक इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल है। और कहाँ पर है इसकी सीट? द हेग, नीदरलैंड्स में। आपको बता दें ये first and only permanent international court है जो किसी इंडिविजुअल को जो है प्रोसिक्यूट कर सकती है यदि वो किसी international crimes of genocide, crimes against humanity, war crimes या फिर क्राइम ऑफ एग्रेशन में लिप्त पाया जाता है। फिलहाल 123 कंट्रीज़ इसके जो है मेंबर हैं और 124 अब अर्मेनिया बन जाएगा। आईसीसी के फोर प्रिंसिपल ऑर्गन ऑर्गन्स हैं, presidency, judicial divisions, office of the prosecutor and the registry. आपको जाना चाहिए इसी साल 17 मार्च को जो ये आईसीसी के जजेस हैं इन्होंने रशियन लीडर व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट अरेस्ट वारंट भी इशू किया था, क्योंकि 2022 में जो रशिया ने यूक्रेन को इन्वेड किया, ठीक है, उसमें चाइल्ड एबडक्शंस के काफ़ी एलिगेशंस रशिया पर लगे हैं।
The International Olympic Committee has suspended the Olympic Committee of which country? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस देश की ओलंपिक समिति को निलंबित कर दिया है? सही आंसर ऑप्शन सी है रशिया। आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने रशियन ओलंपिक कमेटी को सस्पेंड कर दिया है और ये सस्पेंशन इस वजह से आया है क्योंकि जो रशियन ओलंपिक कमेटी है इन्होंने हाल ही में चार यूक्रेन की जो टेरिटरीज हैं उनको रीजनल ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर रिकॉग्नाइज किया है। इस कारण से जो है इन्हें सस्पेंड कर दिया गया इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। The suspension means the Russian Olympic Committee is no longer entitled to operate as a national Olympic Committee and cannot receive any funding from the Olympic movement. The Department of Animal Husbandry and Dairying Government of India launched the A Help program in which state? Bharat सरकार के पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम शुरू किया? सही आंसर ऑप्शन सी है झारखंड। देखिए ए हेल्प प्रोग्राम लगभग पाँच छः राज्य में चालू हो चुका है। जो ये ऑप्शन हैं इनमें केवल झारखंड में ही हुआ है अभी, ठीक है, बाकी जैसे उत्तराखंड में भी हो चुका है, गुजरात में, बिहार में, तो यहाँ पर लागू हो चुका है। तो लेटेस्ट जो है अभी झारखंड में लॉन्च किया गया इसे। तो जानते हैं Department of Animal Husbandry and Dairying Government of India ने ए हेल्प यानी कि accredited agent for health and extension of livestock production, इस प्रोग्राम को झारखंड राज्य में लॉन्च किया है। आपको जानना चाहिए जो ये ए हेल्प प्रोग्राम है इसको Department of Animal Husbandry and Dairying ने एक एमओयू साइन करके नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के साथ, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के तहत आता है, इसके साथ मिलकर लॉन्च किया। A help program aims to empower women by engaging them as trained agents who contribute significantly to disease control, artificial insemination under the Rashtriya Gokul Mission, animal tagging and livestock insurance. तो यहाँ पर जो महिलाएं हैं उनको एक ट्रेंड एजेंट के तौर पर हायर किया जाता है, ठीक है, जिससे जो लाइव स्टॉक की जो भी कार्य हैं वो करते हैं, उनको सुपरवाइज करती हैं। With whom has Skill India partnered for retailer skill development program? Skill India ने रिटेलर कौशल विकास कार्यक्रम के लिए किसके साथ साझेदारी की है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी रहेगा, कोका कोला इंडिया। देखिए जो रिटेलर कम्युनिटी है उड़ीसा और उत्तर प्रदेश में, उसको एम्पावर करने के लिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जो कि Ministry of Skill Development and Entrepreneurship के तहत कार्य करती है, इन्होंने एक पार्टनरशिप अनाउंस की है कोका कोला इंडिया के साथ। और इस पार्टनरशिप में आकर इन्होंने super power retailer programme S P R P को लॉन्च किया है अंडर स्किल इंडिया मिशन। ये प्रोग्राम उड़ीसा में चालू हो चुका है पायलट बेसिस पर। Under the partnership, N S D C will support Coca-Cola India in expanding the program's outreach on Skill India digital platform. Who is the newly elected Prime Minister of New Zealand? New Zealand के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री कौन है? सही आंसर ऑप्शन डी है क्रिस्टोफर लुक्सन।
देखिए, न्यूजीलैंड के अभी तक जो प्राइम मिनिस्टर हैं क्रिस हिपकिंस, इनकी जो लेबर पार्टी है उस वो जनरल इलेक्शंस में हार गई है, इस पोजीशन में नहीं है कि गवर्नमेंट बना सके, और इस तरह से जो विक्ट्री है वो इनके जो ओपोनेंट हैं क्रिस्टोफर लुक्सन, इनके पास चली गई है। ठीक है, तो जो क्रिस्टोफर मार्क लुक्सन है ये अब न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर डेजिग्नेट हैं, यानी कि प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं अब, और इनकी पार्टी का नाम है New Zealand national party. New Zealand की बात करते हैं, कैपिटल वेलिंगटन है, करेंसी है New Zealand dollar. Where was the coastal security exercise Sagar Kavach held in October? October में तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच कहाँ आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है ऑल ऑफ the above, यानी कि Tamil Nadu, Andhra Pradesh and union territory of Puducherry. आपको जाना चाहिए दो दिन की एक comprehensive coastal security exercise Sagar Kavach 223, जिसमें कि मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसीज इन्वॉल्व रही। इसे इंडियन नेवी द्वारा कंडक्ट किया गया आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में एंड पुडुचेरी यूनियन टेरिटरी में। The exercise was executed under the aegis of the Flag Officer Commanding in Chief Eastern Naval Command, who also exercised the authority of Commander in Chief Coastal Defense East. Which region in Sri Lanka is connected to Nagapattinam through Cheriyapani ferry service? Cheriyapani नौका सेवा के माध्यम से श्रीलंका का कौन सा क्षेत्र नागपट्टिनम से जुड़ा है? सही आंसर ऑप्शन डी है कनकेसंथुरई। देखिए, हाल ही में एक international high speed passenger ferry service launch की गई है तमिलनाडु के नागापट्टिनम से और श्रीलंका के जाफना डिस्ट्रिक्ट स्थित कांकेसंथुरई में, इन दोनों के बीच में। ठीक है, लगभग चार डिकेड के बाद ये फेरी सर्विस शुरू की गई है और इसको हरी झंडी दिखाई union minister for port shipping and waterways Sarbananda Sonowal के द्वारा। कहाँ से? नागापट्टिनम पोर्ट, तमिलनाडु से। इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं फेरी सर्विस वाले ना, याद रखिएगा। और इस फेरी सर्विस का नाम क्या है? हाई स्पीड क्राफ्ट चेरियापानी। ठीक है, इसने अपनी जर्नी शुरू की नागापट्टिनम से और 50 पैसेंजर थे, 12 क्रू मेंबर थे इसमें। The Minister of Defense, the Ministry of Defense signed a contract for midlife upgrade and repowering of INS Beas with which shipyard? रक्षा मंत्रालय ने किस शिपयार्ड के साथ आईएनएस ब्यास के मिड लाइफ अपग्रेड और रीपावरिंग के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने Kochi based Cochin shipyard limited के साथ जो आईएनएस ब्यास है इसके mid life upgrade and repowering के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। ओवरऑल कॉस्ट तीन सौ तेरह दशमलव चार दो करोड़ रुपए होने वाली है। INS Beas is the first of Brahmaputra class frigate to be repowered from steam to diesel propulsion. After completion of the midlife upgrade and repowering in 2026, INS Beas will join the active fleet of the Indian Navy with a modernized weapon suite and upgraded combat capability.
Which entity will acquire majority ownership of Superdry IP for Indian territory? कौन सी इकाई भारतीय क्षेत्र के लिए सुपर ड्राई आईपी का बहुमत स्वामित्व प्राप्त करेगी? सही आंसर ऑप्शन डी है रिलायंस ब्रांड्स। देखिए, रिलायंस ब्रांड्स लिमिटेड अपनी होली ओन्ड सब्सिडरी के थ्रू, जो कि इनकी यूके में है, इनकी सब्सिडरी आरबी यूके इसका नाम है, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत जो सुपर ड्राई आईपी है इसका जो बिजनेस है इंडियन टेरिटरी में, ठीक है, उसको उसमें जो है मेजोरिटी स्टेक एक्वायर करेगी। किससे? UK based Superdry PLC से, जो कि क्लोथिंग के लिए जानी जाती है, फुटवेयर, एक्सेसरीज वगैरह के लिए जानी जाती है। तो जो एंटिटी है यानी कि जो रिलायंस ब्रांड्स लिमिटेड है, ये सुपर ड्राई का जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एसेट्स है वो Indian, Sri Lankan and Bangladeshi territories के लिए जो है प्राप्त करेगी। इस तरह क्वेश्चन बैंक में पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने ये इंक्लूड किया है। The consideration for the IP in the Indian territory amounts to 40 million euro, यानी कि चार सौ चार दशमलव एक चार करोड़ रुपए की ये डील रहने वाली है। अब ये जॉइंट वेंचर बनेगा, इसमें जो रिलायंस ब्रांड्स की जो यूके टेरिटरी है उसका 76% ओनरशिप रहेगी और सुपर ड्राई की 24% ओनरशिप रहेगी। Reserve Bank of India has directed which bank to suspend any further onboarding of their customers onto its mobile application. भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक को अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर ग्राहकों को जोड़ने से निलंबित करने का निर्देश दिया है? सही आंसर ऑप्शन सी है बैंक ऑफ बड़ौदा। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने section 35A of banking regulation act 1949 के तहत जो बैंक ऑफ बड़ौदा है, जिसके M D and C O Devdutt Chand हैं, इन्हें कहा है कि आप जो अपनी ये B O B world mobile application है इसमें नए कस्टमर्स को अभी ऐड मत कीजिए। और Current Affairs देखें इसी तरह के, तो आरबीआई ने 1.70 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है West End Housing Finance Limited Mumbai Maharashtra पर। आरबीआई ने 2 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड बाबरा गुजरात पर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पचास हज़ार रुपये की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Sevaliya urban cooperative bank limited Sevaliya district Kheda Gujarat पर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Makarpura industrial estate cooperative bank limited district Vadodara Gujarat पर। वहीं आरबीआई ने साढ़े चार लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Gujarat mercantile cooperative bank limited Ahmedabad Gujarat पर। Which company won the best innovation in refinery award for the year 2022-23? किस कंपनी ने वर्ष 2022-23 के लिए रिफाइनरी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है Mangalore refinery and petrochemicals limited MRPL। देखिए, Mangalore refinery and petrochemicals limited MRPL, इन्होंने best innovation in refinery award जीता है union ministry of petroleum natural gas से। आपको जानना चाहिए जो ये एमआरपीएल है इसके मैनेजिंग डायरेक्टर संजय वर्मा है।
एक आपको जानना चाहिए कि twenty six energy technology meet ये हाल ही में न्यू दिल्ली में जो international exhibition cum convention centre है प्रगति मैदान में, यहाँ पर संपन्न हुई। इस इवेंट को इनोग्रेट किया गया minister of petroleum and natural gas and housing and urban affairs Hardeep Singh Puri के द्वारा। एक्चुअली इसी मीटिंग के दौरान ये अवार्ड दिया गया Mangalore refinery and petrochemicals limited को। Which sport has been included in the 2028 Los Angeles Olympics by the International Olympic Committee? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा 2028 लॉस एंजलिस ओलंपिक में किस खेल को शामिल किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है ऑल ऑफ the above, यानी कि क्रिकेट, स्क्वैश, बेसबॉल। तो Current Affairs ये है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो सेशन हुआ हाल ही में, इन्होंने Los Angeles 2028 Olympics organisation committee का जो प्रपोजल है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम पांच एडिशनल स्पोर्ट्स इंक्लूड करना चाहते हैं, तो उसे अप्रूव कर दिया है। ये पांच एडिशनल स्पोर्ट्स होने वाले हैं बेसबॉल या softball, cricket, flag football, lacrosse and squash. तो ओलंपिक गेम्स जो लॉस एंजलिस में होंगे 2028 में, उनमें ये पांच स्पोर्ट्स भी देखने के लिए मिलेंगे। जो फ्लैग फुटबॉल है और जो स्क्वैश है, ये तो पहली बार ओलंपिक में खेले जाएंगे, जबकि जो बेसबॉल है, सॉफ्टबॉल है, क्रिकेट है, लैक्रोस है, ये पहले भी खेले जा चुके हैं पर बीच में जो है नहीं खेले गए, ठीक है, तो ये कम बैक कर रहे हैं ओलंपिक्स में। बेसबॉल सॉफ्टबॉल की बात करें तो ये कई एडिशंस में ओलंपिक गेम्स का पार्ट रहे हैं, टोक्यो 2020 में भी रहे हैं। क्रिकेट की अगर हम बात करें तो लास्ट टाइम पेरिस नाइनटीन हंड्रेड उन्नीस सौ में जो ओलंपिक खेला गया वहाँ पर ये हिस्सा थे ओलंपिक के। एंड लैक्रोस को जो है Saint Louis 1904 and London 1908 में जो है खेला गया था, उसके बाद नहीं खेला गया। PM Narendra Modi inaugurated the third edition of the Global Maritime India Summit 2023 in which city? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है मुंबई। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मुंबई में ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 के थर्ड एडिशन को इनोग्रेट किया है। इसी मौके पर इन्होंने अमृतकाल विजन 2047 इसको भी अनवेल किया है, जो कि इंडियन मैरीटाइम ब्लू इकोनॉमी के लिए एक ब्लू प्रिंट की तरह कार्य करता है। इसी अमृतकाल विजन 2047 जो कि इंडियन मैरीटाइम ब्लू इकोनॉमी से संबंधित है, इसी से रिलेटेड इन्होंने लगभग तेईस हज़ार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स की भी आधारशिला रखी है। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने Tuna Tekra all weather deep draft terminal इसकी भी आधारशिला रखी है, जो कि दीनदयाल पोर्ट अथॉरिटी गुजरात में पैंतालीस सौ करोड़ रुपए के की लागत से बनाया जाएगा। साथ ही आपको जानना चाहिए जो फर्स्ट मैरीटाइम इंडिया समिट थी ये साल 2016 में मुंबई में आयोजित की गई थी। सेकंड मैरीटाइम समिट ये वर्चुअली आयोजित की गई थी 2021 में, और ये अब की बार की गई है तीसरी ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट कहाँ पर? मुंबई में।
Which city hosted the seventeenth CII tourism summit? सत्रहवें सीआईआई पर्यटन शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस शहर ने की है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मुंबई। आपको जाना चाहिए seventeenth Confederation of Indian Industry annual tourism summit ये हाल ही में मुंबई में संपन्न हुई है। थीम रहा strengthening tourism through economic and green opportunities. आपको जाना चाहिए यहाँ पर सीआईआई के बारे में, कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के बारे में। स्टैब्लिशमेंट 1895 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। प्रेसिडेंट है आर दिनेश, इसी साल इनकी अपॉइंटमेंट हुई है तो महत्वपूर्ण है ये भी। डायरेक्टर जनरल है Chandrajit Banerjee. Which city hosted the fiftieth edition of India International Knit Fair? किस शहर ने इंडिया इंटरनेशनल नीट फेयर के पचासवें संस्करण की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा तिरुपुर। देखिए इंडिया नीट फेयर एसोसिएशन, इन्होंने इंडिया इंटरनेशनल नीट फेयर के फिफ्टीथ एडिशन को ऑर्गेनाइज किया है तिरुपुर तमिलनाडु में 12 से 14 अक्टूबर के बीच में। इसका आयोजन अप्रैल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की सहायता से किया गया है और थीम रहा इसका active and sportswear, environmental social science, social governance, artificial intelligence and digitalisation. The Ministry of Defence signed a contract with which shipyard for the construction of first Indian Coast Guard training ship? रक्षा मंत्रालय ने पहले भारतीय तटरक्षक प्रशिक्षण जहाज के निर्माण के लिए किस शिपयार्ड के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स। आपको जाना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने Mazagon dock ship builders Mumbai के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है जिसके तहत एक ट्रेनिंग शिप कंस्ट्रक्ट किया जाएगा इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए और इसकी लागत रहेगी 2310 करोड़ रुपए under the buy Indian IDDM category. आपको जानना चाहिए this is the first dedicated training platform with integral helicopter capabilities that will provide basic sea training to 70 Coast Guard and other international under training officers to prepare these budding mariners on the multidimensional maritime aspects of Coast Guard life. Indian army संबंधित आपको एक करंट अफेयर जानना चाहिए कि इन्होंने बीएसएनएल के साथ मिलकर सियाचिन ग्लेशियर जो का वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटलफील्ड है, यहाँ पर पहला मोबाइल टावर इंस्टॉल किया है to improve mobile communication for soldiers at extreme elevations. How many fast track special courts are set to be established for the safety and security of women and the girl child? महिलाओं और बालिकाओं की सुरक्षा के लिए कितने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट स्थापित किए जाएंगे? सही आंसर ऑप्शन डी है 1023।
आपको जाना चाहिए जो महिलाएं हैं और बालिकाएं हैं, इनकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए department of justice central centrally sponsored scheme के जरिए 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स जो है सेटअप करने वाली है, जिसमें 389 एक्सक्लूसिव पोक्सो कोर्ट्स होंगी। पूरे देश भर में इनको जो है सेटअप किया जाएगा ताकि जो ट्रायल्स हैं relating to rape and POCSO act cases, इनका जल्द से जल्द निपटारा हो सके। Which agency conducted the operation named Kachchhap? Kachchhap नामक ऑपरेशन किस एजेंसी ने चलाया? कच्छप नामक ऑपरेशन किस एजेंसी ने चलाया? सही आंसर ऑप्शन डी है डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। देखिए, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस इन्होंने सक्सेसफुली ऑपरेशन कच्छप को पूर्ण किया है। आपको बता दें इस ऑपरेशन के तहत 955 live baby turtles including species like Indian tan turtle, Indian flap shell turtle, crown river turtle, black spotted pond turtle, brown roof turtle, इन सभी को जो है रिकवर किया गया है नागपुर, भोपाल एंड चेन्नई से। तो जो ये डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है, इनको एक टिप मिली थी कि इलीगल ट्रैफिकिंग हो रही है और ट्रेडिंग की जा रही है टर्टल्स की, और ऐसे टर्टल्स हैं जो I N I U C N red list में vulnerable and near threatened species का टैग जिन्हें मिला हुआ है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत ये प्रोटेक्टेड भी हैं। तो इनकी इलीगल ट्रैफिकिंग हो रही थी, इसलिए जो डीआरआई है इन्होंने ऑपरेशन कच्छप चलाया। Who is the author of the book of life my dance with Buddha for success? The book of life my dance with Buddha for success के लेखक कौन है? सही आंसर ऑप्शन बी है विवेक अग्निहोत्री। आपको जाना चाहिए विवेक अग्निहोत्री, इन्होंने अपनी बुक लॉन्च की है लखनऊ में। इस बुक का टाइटल है the book of life my dance with Buddha for success. और कुछ बुक्स देख लेते हैं जो हाल ही में लॉन्च की गई। The great Indian cricket circus, इसे अभिषेक मुखर्जी एंड जॉय भट्टाचार्य जी ने जो है लिखा है। अच्छा, एक और बुक है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण मैं आपको कहूँगा, we also make policy an insider's account of how the finance ministry functions. इसको लिखा है सुभाष चंद्र गर्ग ने। ये सेंट्रल गवर्नमेंट में economic affairs secretary and finance secretary के तौर पर कार्य कर चुके हैं और ये बुक हाल ही में चर्चा में भी थी। ठीक है, इन्होंने कुछ खुलासे इसमें किए थे उर्जित पटेल से संबंधित कि उर्जित पटेल और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच कैसे अनबन हुई थी, तब ये बुक काफ़ी चर्चा में रही। तो इतना नाम याद रखिएगा, वी ऑल्सो मेक पॉलिसी, इस तरह से बुक है, सुभाष चंद्र गर्ग ने लिखी है। ऋतु प्रिया और सैयदा हमीद ने बुक लिखी है rethinking India, dreams of a healthy India. एक और बुक देखेंगे, संजय कौल ने लिखी है an alternative development agenda for India.
Which Indian athlete was appointed as a Laureus ambassador in 2023? 2023 में किस भारतीय एथलीट को लॉरियस एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है नीरज चोपड़ा। देखिए, भारत के नीरज चोपड़ा जो कि reigning Olympic and world javelin champion है, इन्हें लॉरियस एम्बेसडर नामित किया गया है और इस तरह से चोपड़ा सेकंड इंडियन बन गए हैं जिन्हें लॉरियस एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। इनसे पहले युवराज सिंह जो क्रिकेटर रहे हैं, इन्हें 2017 में सम्मान दिया गया था। कुछ और ब्रांड एम्बेसडर देख लेते हैं जो हाल ही में अपॉइंट हुए हैं। जेप्टो, इसने जसप्रीत बुमराह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने सोच बदलो और बैंक भी, ये एक कैंपेन लॉन्च किया है कियारा आडवाणी के साथ मिलकर। प्यूमा इंडिया ने मोहम्मद शमी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। एपीएल अपोलो ने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। एसर इंडिया ने सुनील छेत्री जो कि फुटबॉलर हैं, इन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। What is the mascot for Women's Asian Champions Trophy 2023 to be held in Ranchi, Jharkhand? Ranchi Jharkhand में आयोजित होने वाली महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का शुभंकर का क्या नाम है? सही आंसर ऑप्शन ए है जूही। आपको जानना चाहिए कि हेमंत सोरेन जो कि झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं, इन्होंने hockey women's Asian champions trophy 2023 का जो सेवन्थ एडिशन होने वाला है रांची झारखंड में, इसके शुभंकर को जो है लॉन्च किया है। शुभंकर यानी कि मास्कोट, और ये है जूही। जूही जो है एक पॉपुलर एलिफेंट है बेतला नेशनल पार्क में। बेतला नेशनल पार्क याद रखिएगा झारखंड में है। तो ये शुभंकर आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें इमेज है भी जूही नाम है इसका। बाकी आपको जानना चाहिए इस चैंपियनशिप में जो भारतीय महिला हॉकी टीम है इसी कैप्टन रहेंगी Savita. Which company has introduced the hyperlocal delivery service called Extreme for the intracity delivery of small packages? किस कंपनी ने छोटे पैकेजों की इंट्रासिटी डिलीवरी के लिए एक्सट्रीम नामक हाइपर लोकल डिलीवरी सेवा शुरू की है? सही आंसर ऑप्शन सी है जोमेटो। देखिए, Gurugram based food tech company Zomato, इन्होंने एक्सट्रीम नाम की एक hyper local delivery service launch की है और इस डिलीवरी सिस्टम को पूरा करेंगे जो जो इनकी टू व्हीलर फ्लीट है, ठीक है, वो सब। तो इसमें क्या है एक्सट्रीम में, जो कोई यूज़र है उसको स्मॉल पार्सल्स जो है भेजने हैं कहीं, जैसे documents, medicine, food, grocery, apparel, cosmetics, जिनका वेट दस के जी तक का है, तो वो भेज सकते हैं। डिलीवरी सर्विस है मेनली ये, तो वो भेज सकते हैं, चार्जेस इनके लगेंगे। जोमेटो के C and M D Deepinder Goyal हैं। Which company partnered with Bridgestone India to install EV chargers for four wheelers? चार पहिया वाहनों के लिए ईवी चार्जर स्थापित करने के लिए किस कंपनी ने ब्रिजस्टोन इंडिया के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा Tata power.
देखिए टायर मेकर ब्रिजस्टोन इंडिया, इन्होंने टाटा पावर के साथ हाथ मिलाया है to install EV chargers for four wheelers at its dealership across the country. Under the collaboration जो टाटा पावर है वो 25-30 kilowatt hour capacity DC fast chargers को इंस्टॉल करेगा that are capable of charging a four wheeler within one hour, allowing 20 to 24 vehicles being charged in a day. Which Indian city ranked 19th in Knight Frank's Global Prime Residential Index? Knight Frank के ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में कौन सा भारतीय शहर 19वें स्थान पर है? सही आंसर ऑप्शन बी है मुंबई। देखिए लंदन बेस्ड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट है नाइट फ्रैंक, इन्होंने ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स जारी किया है 2023 के सेकंड क्वार्टर के लिए। इसमें जो भारतीय सिटी है मुंबई, <laughs> इंडियन सिटी मुंबई, ये नाइनटीन पोजीशन पर है। बेंगलुरु ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन पर है, न्यू दिल्ली ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर है। Mumbai highest ranking Indian city है in terms of percentage increase on the global index. अगर इस सेकंड क्वार्टर की बात करें तो चेन्नई, कोलकाता, ये अगर हम भारतीय सिटी की बात करें चौथे पांचवें नंबर पर है और वैसे globally thirty ninth and fortieth ranking पर है रेस्पेक्टिवली। टर्किश कैपिटल अंकारा, ये इस Knight Frank's global residential cities index में टॉप पोजीशन पर है, हाईएस्ट ग्रोथ रेट यहाँ पर देखी गई है। उसके बाद फिर इस्तानबुल ही है और सबसे लोवेस्ट पर है स्टॉकहोम। ठीक है, यहाँ पर प्राइस एप्रिसिएशन कुछ ज़्यादा नहीं हुआ है, निगेटिव में रहा है। Which of the following has launched a first of its kind NPS preference index? निम्नलिखित में से किसने एनपीएस वरीयता सूचकांक लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है एचडीएफसी पेंशन। देखिए एचडीएफसी पेंशन ने एनपीएस प्रेफरेंस इंडेक्स लॉन्च किया है that highlights the preference of NPS amongst different consumer group. जो अलग अलग कंज्यूमर ग्रुप्स हैं उनके बीच में एनपीएस की प्रेफरेंस को हाईलाइट करता है। और इन्होंने बताया कि जो एनपीएस प्रेफरेंस इंडेक्स है ये इम्प्रूव होता है जैसे जैसे कंज्यूमर का इनकम लेवल इंक्रीज होता है। इन्होंने ये बताया कि जो नॉर्थ रीजन है यहाँ पर हाईएस्ट एनपीएस प्रेफरेंस इंडेक्स देखा गया है। एनपीएस आप सभी जानते हैं government backed retirement savings programme है और इसके लिए जो एलिजिबल है वो 18 टू 70 ईयर्स की एज के इंडियन सिटीजन है। वॉलेंट्री बेसिस पर है ये scheme. Which bank has launched door step gold loan facility in collaboration with Sahi Bandhu? किस बैंक ने साही बंधु के सहयोग से डोर स्टेप गोल्ड लोन सुविधा शुरू की है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा कर्नाटका बैंक। देखिए कर्नाटक बैंक ने door step gold loan facility जिसका नाम केबीएल स्वर्ण बंधु है, इसे अपने कस्टमर्स के लिए लॉन्च किया। ये एक यूनिक प्रोडक्ट है गोल्ड लोन्स के लिए with end to end digitisation और इसके लिए इन्होंने साही बंधु जो कि एक लीडिंग एग्रीगेटर प्लेटफॉर्म है गोल्ड लोन्स के लिए, इसके साथ साझेदारी की है। कर्नाटका बैंक की बात करें, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है, MD and CEO Shri Krishnan Harihara Sharma है। टैगलाइन है your family bank across India. साथ ही आपको जाना चाहिए एक और बैंक से संबंधित करंट अफेयर, एक्सिस बैंक ने ओपन बाय एक्सिस बैंक, ये एक डिजिटल इनका एक लेटेस्ट एडवर्टाइजिंग कैंपेन है, ठीक है, इसको लॉन्च किया है। तो ये जो कैंपेन है ये हाईलाइट करता है जो टॉप 15 फीचर है एक्सिस बैंक के जो डिजिटल ऑफरिंग्स हैं उनके जो टॉप 15 फीचर है उनको हाईलाइट करता है। ओपन याद रखिएगा, किस बैंक ने ओपन लॉन्च किया है, Axis bank. Outlook Group announced the launch of retirement planning event 40 after 40 in association with which bank? Outlook Group ने किस बैंक के सहयोग से सेवानिवृत्ति योजना कार्यक्रम 40 आफ्टर 40 के शुभारंभ की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन डी है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। देखिए आउटलुक ग्रुप ने अनाउंस किया है कि हम एक रिटायरमेंट प्लानिंग इवेंट आयोजित करेंगे, 40 आफ्टर 40 इसका नाम होगा, इसके साथ मिलकर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के साथ मिलकर। ये 23-24 जनवरी 2024 में आयोजित किया जाएगा Jio world convention centre Mumbai में, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर timely retirement, panel discussion, chats, master classes, interaction with planners, product presentation, ये सभी कन्वर्सेशन यहाँ पर होंगी। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की बात करते हैं, MD and CEO V Vaidyanathan है, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। टैगलाइन है always you first. Which of the following has become the first bank in India to issue an ONDC network gift card? निम्नलिखित में से कौन ONDC नेटवर्क गिफ्ट कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है यस बैंक। देखिए यस बैंक फर्स्ट बैंक बन गया है हमारे देश में जिसने ONDC network gift card launch किया है। इस ONDC network gift card को open network for digital commerce यानी कि ONDC के साथ मिलकर या इसके साथ पार्टनरशिप में मिलकर लॉन्च किया है। It empowers customers to utilize the gift card for purchasing products from any brand and any seller across a wide array of segments including food, fashion, handicrafts, electronics, home essentials, health and well-being. Yes bank की बात करते हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, सीईओ प्रशांत कुमार हैं। टैगलाइन है लाइफ को बनाओ reach. The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of what amount on ICICI Bank Limited? भारतीय रिजर्व बैंक ने आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 12.19 करोड़ रुपीस। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड पर 12.19 करोड़ रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है for contravention of directions issued by RBI on loans and advances, statutory and other restrictions, financial services provided by the banks and fraud classification and reporting by commercial banks and select FIs. साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 3.95 करोड़ रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड पर। रीजन आप इसमें देख सकते हैं।
India's largest pump storage project inaugurated in which state? Bharat की सबसे बड़ी पंप स्टोरेज परियोजना का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। आपको जाना चाहिए मध्य प्रदेश से चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने वर्चुअली इंडिया की लार्जेस्ट पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है मध्य प्रदेश में। इस प्रोजेक्ट को डेवलप किया जा रहा है ग्रीन को ग्रुप के द्वारा, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट एनर्जी स्टोरेज कंपनी है। स्पेसिफिकली बात करें तो ये प्रोजेक्ट लोकेटेड है नीमच डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में। इसकी कैपेसिटी चौदह सौ चालीस मेगावाट की है। स्टोरेज है इसकी साढ़े सात घंटे तक की, सेवन पॉइंट फाइव आवर्स की। और अब इसको एक्सपेंड किया जा रहा है नौ सौ उन्नीस सौ बीस मेगावाट के साथ और स्टोरेज हो जाएगा इसका सिक्स आवर का। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान है, कैपिटल भोपाल है, गवर्नर है Mangubhai C Patel. Who has been appointed India's permanent representative to the United Nations in Geneva? Geneva में संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है अरिंदम बागची। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चलिए जानते हैं। देखिए, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री में स्पोक पर्सन रहे हैं अरिंदम बागची। ये अब इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव नियुक्त किए गए हैं यूनाइटेड नेशंस के लिए और अदर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। कहाँ पर? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। आपको जाना चाहिए जिनेवा में मिस्टर बागची इंद्रामणि पांडे को सक्सीड कर रहे हैं। तो इंद्रामणि पांडे पहले इस पोस्ट पर थे, India's permanent representative to United Nations and other international organisations. अब इनको सक्सीड कर रहे हैं मिस्टर अरिंदम बागची। अच्छा, यहाँ पर अंतर है, एक रुचिरा काम्बोज हैं, ये भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशंस में न्यूयॉर्क में, जहाँ यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर्स है। और ऊपर वाला अगर आप करंट अफेयर देखेंगे तो अरिंदम बागची भी इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनाए गए हैं United Nations and other international organisations के लिए, पर कहाँ पर? जिनेवा में इनकी जो है ये लोकेट रहेंगे। तो इन दोनों में अंतर है, याद रखिएगा, रुचिरा काम्बोज और अरिंदम बागची दोनों इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। Who has been appointed as the next Chief Justice of the Manipur High Court? Manipur उच्च न्यायालय के अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है सिद्धार्थ मृदुल। आपको जाना चाहिए यूनियन गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है कि दिल्ली हाई कोर्ट के जज सिद्धार्थ मृदुल ये मणिपुर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए हैं, फुल टाइम चीफ जस्टिस ये बनाए गए हैं। और कॉलेजियम जो सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम है, इन्होंने तीन महीने पहले रिकमेंडेशन दी थी और अब जाकर जो है ये पास हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के अगर हम कॉलेजियम की बात करें तो उसमें chief justice of India Dhananjay Y Chandrachud हैं, जस्टिसेस हैं इसमें कौल, संजीव खन्ना, बी आर गवई और सूर्यकांत।
आपको जानना चाहिए कि मणिपुर हाई कोर्ट में जो चीफ जस्टिस की वैकेंसी थी ये फरवरी 2023 से ही खाली थी, जब जस्टिस पीवी संजय कुमार को सुप्रीम कोर्ट लाया गया, मतलब सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया, और उसके बाद से ही जस्टिस मुरलीधरन ये एक्टिंग चीफ जस्टिस के तौर पर कार्य कर रहे थे मणिपुर में। Daniel Noboa is the youngest president of which South American country? Daniel Noboa किस दक्षिण अमेरिकी देश के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है इक्वाडोर। आपको जानना चाहिए डेनियल नोबोआ जो कि नेशनल डेमोक्रेटिक एक्शन पार्टी के हैं, इन्होंने इक्वाडोर का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत लिया है और ये गुइलर्मो लेसो को सक्सीड करेंगे। आपको जानना चाहिए एक बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर हैं, पॉलिटिशियन है, बिजनेसमैन है बनाना इंडस्ट्री में, और इक्वाडोर का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन उन्होंने जीत लिया 2023 का, और 35 साल की उम्र में यंगेस्ट प्रेसिडेंट होने वाले हैं इक्वाडोर के। इक्वाडोर की बात करते हैं, साउथ अमेरिकन कंट्री है, कैपिटल है क्विटो, करेंसी है United States dollar. When is the world students day celebrated? विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन ए है October 15। देखिए भारत में वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे ये हर साल 15 October को मनाया जाता है, क्योंकि 15 October को जो हमारे इलेवेंथ प्रेसिडेंट रहे हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम भारत के प्रेसिडेंट रहे 2002 से 2007 के बीच में। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। 15 October 1931 को रामेश्वरम तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था। साल 2010 में वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे जो है डेजिग्नेट किया गया था 15 October के लिए। थीम है इस बार वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे का fail stands for first attempt in learning. First Gandhi museum in North America opened in which city? उत्तरी अमेरिका में पहला गांधी संग्रहालय किस शहर में खोला गया? सही आंसर ऑप्शन सी है हाउस्टन। देखिए first free standing Gandhi museum in North America ये ओपन हो चुका है, महात्मा गांधी का म्यूजियम है और टेक्सास में जो यूएस सिटी है हाउस्टन, यहाँ पर ये खोला गया है। इसका नाम है एटर्नल गांधी म्यूजियम। ये इकलौता गांधी रिलेटेड म्यूजियम है नॉर्थ अमेरिका में, या फिर आप कहें यूनाइटेड स्टेट्स में, जो गांधी को डेडिकेटेड है। In which country will the fourth Asian Para Games be organised? चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन बी है चाइना। आपको जानना चाहिए कि 22 October से 28 October 2023 तक फोर्थ एशियन पैरा गेम्स 2022 खेले जाएंगे। जी हाँ, 2022, ठीक है, क्योंकि 2022 में होने थे, तो Asian fourth Asian para games 2022 खेले जाएंगे हैंगझोउ चाइना में। और भारत ने यहाँ पर 446 मेंबर का दल भेजा है, जिसमें कि 330 एथलीट्स हैं। ये अब तक का सबसे बड़ा दल है जो भारत अब तक भेज रहा है एशियन पैरा गेम्स में। ऑफिशियल एम्बलम जो है इन 2022 एशियन पैरा गेम्स का ये है एवर फॉरवर्ड।
और ऑफिशियल मास्कट क्या है इन गेम्स का? ये है फाई फई। ये क्या है? एक कैरेक्टर है जो कि एक बर्ड से इंस्पायर्ड है, जो कि लियांगजू कल्चर में काफ़ी जो है मानी जाती है और it is a symbol of bliss in local legend. Motto क्या है गेम्स का? Hearts meet dreams shine. Which union minister has launched the EV Ready India dashboard? किस केंद्रीय मंत्री ने EV Ready India dashboard launch किया है? सही आंसर ऑप्शन ए है आर के सिंह। आपको जानना चाहिए union minister for power and new and renewable energy R K Singh, इन्होंने brand new EV Ready India dashboard EV ready India dot org इसको लॉन्च किया है न्यू दिल्ली में। इसे डेवलप किया गया है policy and industry expert OMI foundation के द्वारा। इस डैशबोर्ड में बताया गया है कि 2030 तक हमारे देश में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल डिप्लॉयमेंट होगा ये 1.6 करोड़ से ज़्यादा का होगा। और इन्होंने ये भी बताया कि महाराष्ट्र और दिल्ली यहाँ पर highest number of charging stations हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा है पच्चीस सौ इकतीस, दिल्ली में अट्ठारह सौ पंद्रह। तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स हैं, electric two wheelers manufacturing hub है Tamil Nadu. Telangana electric three wheelers manufacturing hub है। Karnataka electric four wheelers manufacturing hub है। गुजरात जो है बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में आगे है। कर्नाटक रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आगे है। और चंडीगढ़ में lowest public charging supply tariff है। Which institute signed an MOU with National Institute of Communication Finance for Academic and Research? किस संस्थान ने शैक्षणिक और अनुसंधान के लिए राष्ट्रीय संचार वित्त संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी है Indian Institute of Corporate Affairs. आपको जाना चाहिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है Indian Institute of Corporate Affairs IICA and National Institute of Communication Finance के बीच में, NICF के बीच में। The MOU intends to synergize the professional capabilities of both institutions towards advocacy, research support, technical and hand-holding assistance and capacity building services in the various areas of finance, restructuring, turnaround, competition law, corporate law, corporate governance, insolvency and bankruptcy law, leadership, organizational effectiveness, telecommunication policies, spectrum auction, etc. Indian Institute of Corporate Affairs के बारे में आपको जानना चाहिए। इसे स्टैब्लिश किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और जो National Institute of Communication Finance है ये एक अपेक्स लेवल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो कि Department of Telecommunication, Ministry of Communications के तहत कार्य करता है। The Union Cabinet approved 13 gigawatt renewable energy project in which state or UT? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में 13 गीगावाट का नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना को मंजूरी दी? सही आंसर ऑप्शन बी लद्दाख है।
आपको जानना चाहिए cabinet committee on economic affairs, जिसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने की, इन्होंने green energy corridor phase two inter state transmission system project को अप्रूव कर दिया है, जिसके तहत लद्दाख में 13 gigawatt renewable energy project develop किया जाएगा। The project is targeted to be set up by fiscal year 2029-2030 with the total estimated cost of rupees 20,773.70 crore, जिसमें कि सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस कितनी होगी? आठ हज़ार तीन सौ नौ दशमलव चार आठ करोड़ रुपए की। Which village in Punjab has received the title of best tourism village of India 2023? Punjab के किस गांव को भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 का खिताब मिला है? सही आंसर ऑप्शन डी है नवापिंड सरदारन। देखिए पंजाब का जो विलेज है नवापिंड सरदारन, ये गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसे best tourism village of India 2023 award दिया गया है ग्लोबल ट्रैवल फॉर लाइफ के लॉन्च के मौके पर प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में। The village got the award for promoting and preserving Punjab's cultural heritage and sustainable development through tourism. A total 750 villages from 31 states and UTs had applied for the competition of Best Tourist Village Recognition 2023. The Asian Development Bank has approved 200 million US dollar loan to strengthen flood and riverbank erosion risk management in which state? एशियाई विकास विकास बैंक ने किस राज्य में बाढ़ और नदी तट कटाव जोखिम प्रबंधन के लिए 200 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? सही आंसर ऑप्शन बी आसाम है। आपको जानना चाहिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने असम राज्य में जो flood and river bank erosion risk management है उसको मजबूत करने के लिए 200 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। जो ब्रह्मपुत्र रिवर का जो 650 किलोमीटर लॉन्ग जो, जो एक ड्रेनेज बेसिन है, ठीक है, वहाँ पर इरोजन का रिस्क रहता है, तो उसके लिए पैसा दिया गया है। एडीबी की बात करते हैं, हेडक्वार्टर्स इसका फिलीपींस में है। स्थापना 1966 में हुई थी, सन याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। प्रेसिडेंट है Masatsugu Asakawa. The Cabinet Committee on Economic Affairs has approved the increase in the minimum support prices for how many Rabi crops for marketing season 2024-25? आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने विपणन सीजन 2024-25 के लिए कितनी रबी फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि को मंजूरी दे दी है? सही आंसर ऑप्शन बी 6 है। देखिए cabinet committee on economic affairs ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस में इंक्रीज को अप्रूव कर दिया है जो 6 रबी क्रॉप्स हैं इनके लिए 2024-25 मार्केट सीजन के लिए। तो अगर हम देखें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम इंक्रीज परसेंटेज वाइज जो है वेट में देखा गया है, इसका एमएसपी हो गया है बाईस सौ पिचहत्तर रुपीज़ पर क्विंटल, पहले कितना था इक्कीस सौ पच्चीस रुपीज़ पर क्विंटल। मसूर का हो गया है छः हज़ार चार सौ पच्चीस, पहले छः हज़ार रुपये था। बार्ले का हो गया है अठारह सौ पचास रुपीज़ पर क्विंटल।
ग्राम का हो गया है चौवन सौ चालीस पर क्विंटल, मस्टर्ड का छप्पन सौ पचास पर क्विंटल, सैफ्लावर का अट्ठावन सौ अस्सी रुपीज़ पर क्विंटल। अगर हम एब्सोल्यूट नंबर्स में बात करें तो हाईएस्ट इंक्रीज जो एमएसपी में देखा गया है वो लेंटिल मसूर के लिए देखा गया है, चार सौ पच्चीस पर क्विंटल रुपीज़ में बढ़ा है। Indian Navy and which bank launched Nav e cash card? भारतीय नौसेना और किस बैंक ने नव ई कैश कार्ड लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए है एसबीआई। आपको जानना चाहिए Indian Navy and State Bank of India ने नव ई कैश कार्ड लॉन्च किया है, जो कि एक यूनिस यूनिक ई कैश कार्ड है that can work in both online and offline mode. इसे जो हमारा इंडिया का largest naval aircraft carrier I N S Vikramaditya, यहाँ पर एक सेरेमनी हुई, वहाँ पर लॉन्च किया गया। The S B I Nav e cash card will be implemented pan navan pan navy. The card will obviate the difficulties faced by personnel onboarding in handling physical cash during deployment of the ship at high seas. बाकी आप जानना आपको जानना चाहिए कि जो एस बी आई है इसका जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनमें ये सब है। दिनेश कुमार खारा है चेयरमैन और फिलहाल तीन मैनेजिंग डायरेक्टर हैं सी एस सेठी, अश्विनी कुमार तिवारी और Alok Kumar Chaudhary. Which bank has launched i finance facility? किस बैंक ने आई फाइनेंस सुविधा शुरू की है? सही आंसर ऑप्शन ए है आईसीआईसीआई बैंक। देखिए आईसीआईसीआई बैंक ने आई फाइनेंस फैसिलिटी लॉन्च की है, जिसके तहत जो कस्टमर्स हैं वो अपनी सेविंग्स एंड करंट अकाउंट्स की जो भी पूरी डिटेल है वो एक प्लेस पर देख सकते हैं। Customers of other banks can also benefit from this facility which ICICI Bank has introduced by leveraging the account aggregator ecosystem on the bank's digital platforms, namely the iMobile Pay app, retail internet banking, corporate internet banking and InstaBiz, the bank's mobile app for businesses. In which state has ISRO, in collaboration with Vigyan Bharati, launched Space on Wheels exhibition? ISRO ने विज्ञान भारती के सहयोग से किस राज्य में स्पेस ऑन व्हील्स प्रदर्शनी शुरू की? सही आंसर ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश है। आपको जानना चाहिए अरुणाचल प्रदेश में इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने विज्ञान भारती V I B H A Vibha के साथ मिलकर एक एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज किया जिसका नाम है स्पेस ऑन व्हील्स। ये अरुणाचल प्रदेश के ईस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च किया गया। तो इसमें जो आप देख सकते हैं एक तरह की बड़ी सी बस है, तो उसमें सैटेलाइट्स के मॉडल्स हैं, लॉन्चिंग व्हीकल्स के मॉडल्स दिखाए गए हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम के मॉडल्स दिखाए गए हैं, ताकि जो बच्चों में एक रुचि रहती है, ठीक है, देखने की, वो पूरी हो सके। किस तरह से इसरो की एक्टिविटीज़ रहती हैं, ठीक है, वो यहाँ पर स्कूल स्टूडेंट्स को दिखाया गया है। North East first defence tech show started in which city? पूर्वोत्तर का पहला रक्षा तकनीक शो किस शहर में शुरू हुआ? सही आंसर ऑप्शन डी गुवाहाटी है। आपको जानना चाहिए first ever defence tech show in North East ये गुवाहाटी असम में शुरू हुआ है। इस टेक शो को जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया इंडियन आर्मी और असम गवर्नमेंट के द्वारा। ये शो इनॉग्रेट किया गया Assam Industries and Commerce Minister Bimal Bora and General Officer Commanding in Chief of Eastern Command Lieutenant General Rana Pratap Kalita.
Which space agency launched a high-tech spacecraft called Psyche to an asteroid of the same name 16 Psyche? किस अंतरिक्ष एजेंसी ने क्षुद्रग्रह 16 साइकी के लिए साइकी नामक एक उच्च तकनीक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन सी नासा है। देखिए अमेरिकन स्पेस एजेंसी नासा ने एक हाई टेक स्पेसक्राफ्ट जिसका नाम साइकी है इसे लॉन्च किया है एक एस्ट्रॉइड पर। एस्ट्रॉइड का नाम भी सेम है 16 साइकी, स्पेसक्राफ्ट का नाम भी साइकी है और एस्ट्रॉइड का नाम भी साइकी है, 16 साइकी। तो ये जो एस्ट्रॉइड है काफ़ी मेटल रिच एस्ट्रॉइड है, इसकी स्टडी की जाएगी और साइंटिस्ट ये पता लगाने की कोशिश करेंगे जो हमारे सोलर सिस्टम में जो रॉकी बॉडीज़ हैं ये किस तरह से फॉर्म हुई हैं, ठीक है। और exploring Psyche could provide information into the history of violent collisions and accumulation of matter that created planets. Planets किस तरह से बने हैं उसके बारे में भी रहस्य से पर्दा उठेगा। और इस, इसे लॉन्च किया गया है स्पेसक्राफ्ट साइकी स्पेसक्राफ्ट से, कहाँ से? केप कैनेवरल फ्लोरिडा से। ये जो साइकी एस्टेरॉइड मिशन है ये नासा और एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी ASU के द्वारा मिलकर लॉन्च किया गया है। अच्छा, एक और Current Affairs याद रखिएगा स्पेस से ही संबंधित। स्पेन की एक कंपनी है PLD स्पेस, इन्होंने यूरोप का first fully private rocket launch किया है, इसका नाम है Miura one rocket. Raghubar Das is the new governor of which state? Raghubar Das किस राज्य के नए राज्यपाल हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है उड़ीसा। आपको जाना चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्रौपदी मुर्मू ने रघुबर दास को उड़ीसा का गवर्नर और इंद्रसेन रेड्डी नल्लू को त्रिपुरा का गवर्नर अपॉइंट किया है। आपको जाना चाहिए रघुबर दास उड़ीसा के 26वें गवर्नर होंगे। इससे पहले झारखंड के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं। फिलहाल जो उड़ीसा के गवर्नर हैं ये गणेशी लाल हैं। आपको जाना चाहिए इंद्रसेन रेड्डी नल्लू के बारे में, ये बीजेपी के नेशनल सेक्रेटरी हैं, 3 बार आंध्र प्रदेश से एमएलए बन चुके हैं और ये ट्वेंटीथ गवर्नर होने वाले हैं त्रिपुरा के। फिलहाल सत्यदेव नारायण आर्य त्रिपुरा के गवर्नर पर कार्यरत हैं। In the same sex marriage verdict, how many members were a part of the Supreme Court bench? समलैंगिक विवाह के फैसले में सुप्रीम कोर्ट की बेंच में कितने सदस्य शामिल थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 5। देखिए आपको जानना चाहिए कि हाल ही में एक फैसला आया है जो सुप्रीम कोर्ट ने दिया है और ये इसमें 5 जजेस की ये बेंच रही, काफ़ी महत्वपूर्ण फैसला रहा है ये। तो चलिए जानते हैं। A 5 जज bench of the Supreme Court that was headed by Chief Justice of India D Y Chandrachud unanimously ruled against legalizing same sex marriage in India. तो 5 जज बेंच रही सुप्रीम कोर्ट की जिसकी अध्यक्षता chief justice of India D Y Chandrachud ने की। इन्होंने यूनैनिमसली यानी कि सर्वसम्मति से जो सेम सेक्स मैरिज है भारत में उसको लीगलाइज करने के अगेंस्ट अपनी रूलिंग दी है, अपना फैसला दिया है। वहीं एक और फैसले में तीन दो के वर्डिक्ट से, यानी कि तीन लोग मेजोरिटी में थे और दो लोग माइनॉरिटी फेवर में थे पांचवें जज में, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने नॉन हेट्रोसेक्सुअल कपल्स के लिए जो सिविल यूनियन है उसके अगेंस्ट फैसला दिया है, यानी कि तीन जज अगेंस्ट में रहे, दो जज जो है फोर में रहे। अब इन पांच जजेस की बेंचेस में एक तो chief justice D Y Chandrachud हो गए, इनके अलावा संजय किशन कौल, रविंद्र भट्ट, हिमा कोहली और पी पी एस नरसिम्हा रहे। आपको जानना चाहिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट जो स्पेशल मैरिज एक्ट के जो प्रोविजंस हैं उनको स्ट्रिक्ट डाउन नहीं कर सकती, स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकती। अब जानते हैं कि मेजोरिटी वर्सेस माइनॉरिटी ओपिनियंस क्या क्या रहे। तो देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं तीन दो से आ, कौन सा फैसला सुनाया गया। कहा है कि जो क्वीर कपल्स हैं उनके पास राइट नहीं है कि वो अडॉप्ट कर सकें, और जो एक कपल्स हैं उनके पास ये भी राइट नहीं है कि वो सिविल यूनियन बना सकें। बात हो रही है यहाँ पर जो नॉन हेट्रोसेक्सुअल कपल्स होते हैं उनकी। ऑल ए यानी कि जिसमें सभी जजों ने यस कहा है वो कौन से फैसले रहे। इन्होंने कहा है कि same sex couples do not have a right to marry, जो सेम सेक्स कपल्स हैं वो मैरी नहीं कर सकते। Transgender persons have a right to marry under the current framework, जो ट्रांसजेंडर पर्सन्स हैं उनके पास राइट टू मैरी है। Same sex couples have a right to choose their partners and cohabit with one other, जो सेम सेक्स कपल्स हैं वो मैरी तो नहीं कर सकते पर उनके पास ये राइट है कि वो अपने पार्टनर्स को चूज कर सकते हैं, उनके साथ रह सकते हैं। Which state government has approved constitution of special tiger protection force for three tiger reserves? किस राज्य सरकार ने तीन बाघ के अभयारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल के गठन को मंजूरी दे दी है? सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। आपको जानना चाहिए अरुणाचल प्रदेश स्टेट कैबिनेट ने राज्य में जो तीन टाइगर रिजर्व हैं नामदापा, पाके एंड कामलांग, इसके लिए special tiger protection force S T P F बनाने को मंजूरी दे दी है। इन एडिशन टू it, इसके अतिरिक्त state cabinet also approve to provide a lump sum monthly honorarium to all the third language teachers of various tribes who have developed their own scripts. तो जो भी थर्ड लैंग्वेज टीचर्स हैं अलग अलग ट्राइब्स के जिन्होंने अपनी स्क्रिप्ट तैयार की है उनको भी मंथली ऑनरेरियम राज्य सरकार देगी। आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में जानना चाहिए जिसे land of the dawn lit mountains कहते हैं। कैपिटल ईटानगर है, चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू है, गवर्नर है कैवल्य त्रिविक्रम परनायक। एक महत्वपूर्ण फैक्ट आपको जानना चाहिए कि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि किस राज्य को नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी बोला जाता था, तो सही आंसर उसमें आंध्र प्रदेश होता है। उन्नीस सौ बहत्तर तक इसे नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी बोलते थे और 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को आंध्र प्रदेश फुल फ्लेज्ड स्टेट बना। इससे पहले यूनियन टेरिटरी रह चुका था।
Which state government started the Mission Hope initiative to make state completely drug free? किस राज्य सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा पंजाब। आप सभी जानते हैं कि पंजाब राज्य में ड्रग की कितनी समस्या है, तो अलग-अलग लेवल पर राज्य को ड्रग फ्री बनाने के लिए स्टेट के द्वारा कई तरह के इनिशिएटिव लिए गए हैं। उन्हीं में से एक और मिशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है होप इनिशिएटिव। अमृतसर से इसको शुरू किया गया है। ये एक एंटी ड्रग इनिशिएटिव है। थ्री फोल्ड स्ट्रेटजीज में अपनाई जाएगी, प्रे, प्लेज एंड प्ले। बाकी पंजाब के बारे में आप जानते हैं, कैपिटल चंडीगढ़ है, चीफ मिनिस्टर भगवंत मान है, गवर्नर है Banwari Lal Purohit. Which airport has been recognized as the world's most punctual airport according to a report by Cirium? Cirium की एक रिपोर्ट के अनुसार किस हवाई अड्डे को दुनिया का सबसे समय का पाबंद हवाई अड्डा माना गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बेंगलुरु। आपको जानना चाहिए कि सीरियम ये एक डेटा एनालिटिक्स फर्म है। इन्होंने on time performance monthly report जारी की है और पिछले तीन महीनों से जो वर्ल्ड की मोस्ट पंक्चुअल एयरपोर्ट है वो बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तो इसकी जो ऑन टाइम डिपार्चर पंक्चुअलिटी है वो 87.51% जुलाई में रही, 89.66% अगस्त में रही और 88.51% सितंबर में रही है। इसके बाद फिर साल्ट लेक सिटी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है यूएसए का, फिर राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद है। Bengaluru airport also recorded an on time arrival of 79.46%. As for cancellations, the report showed that highest number of cancellation took place in the Asia Pacific region. सबसे ज़्यादा कैंसिलेशन एशिया पैसिफिक रीजन में हुए हैं और lowest number of cancellation Middle East and Africa region में हुए हैं। What percentage increase in dearness allowance for central government employees has been approved by the Union Cabinet? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन ए है फोर परसेंट। आपको जानना चाहिए यूनियन कैबिनेट जिसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने की, इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए डियरनेस अलाउंस डीए और पेंशनर्स के लिए डियरनेस रिलीफ को चार प्रतिशत बढ़ा दिया है। तो अब तक बयालीस प्रतिशत था, चार प्रतिशत अब बढ़कर छियालीस प्रतिशत हो गया है। साथ ही यूनियन कैबिनेट ने प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस जो कि इक्विवेलेंट है 78 डेज वेजेस के, इसको भी अप्रूव कर दिया है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस के लिए to all eligible non gazetted railway employees namely track maintainer, loco pilots, train managers, station masters, supervisor, technicians, technician helpers, pointsman, ministerial staff and other group C staff.
The 21st edition of Military Subcommittee between India and which country was held on at Air Force Station New Delhi? Bharat और किस देश के बीच सैन्य उपसमिति का 21वां संस्करण वायुसेना स्टेशन नई दिल्ली में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए फ्रांस है। आपको जाना चाहिए India France military sub committee का ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन हाल ही में एयरफोर्स स्टेशन न्यू दिल्ली में हुई हुआ है। The meeting was co-chaired from the Indian side by Air Vice Marshal Ashish Vohra, Assistant Chief of Integrated Staff Military Cooperation at Headquarters IDS. India France MSC is a forum established to progress defense cooperation between both nations through regular talks at strategic and operational level between headquarters, Integrated Defense Staff and the Joint Staff Headquarters of French Armed Forces. Which PSU has been honored with Golden Peacock Award in Risk Management given by the Institute of Directors? किस पीएसयू को इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा जोखिम प्रबंधन में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है आरईसी। आपको जाना चाहिए आरईसी लिमिटेड जो कि एक महारत्न सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है under the ministry of power. इसको रिस्क मैनेजमेंट में एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड दिया गया है इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। जो गोल्डन पीकॉक अवार्ड है ये इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में स्टैब्लिश किया गया था। और आपको जानना चाहिए जो आरईसी लिमिटेड का नाम सेलेक्ट किया गया है ये एक जूरी के द्वारा किया गया है जिसे हेड किया former chief justice of India justice M N Venkatachaliah के द्वारा। Who has been appointed as the chairman and managing director of the Housing and Urban Development Corporation Limited, HUDCO? Housing and Urban Development Corporation Limited HUDCO के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है संजय कुलश्रेष्ठ। देखिए संजय कुलश्रेष्ठ जो कि आरईसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर सर्व कर रहे हैं, इन्हें housing and urban development corporation limited यानी कि हुडको का चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। हुडको आप सभी को जानना चाहिए एक इंडियन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो कि housing finance and infrastructure project finance में इंगेज्ड है। इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। Which union minister launched India Skills 2023-24 in New Delhi? किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में इंडिया स्किल्स 2023-24 लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन डी है धर्मेंद्र प्रधान। आपको जाना चाहिए union minister for education and skill development and entrepreneurship Dharmendra Pradhan, इन्होंने इंडिया स्किल्स 2023-24 को लॉन्च किया है। साथ ही जो वर्ल्ड स्किल्स 2022 के विनर्स हैं उनको सम्मानित किया है कौशल भवन न्यू दिल्ली में। आपको जाना चाहिए जो ये वर्ल्ड स्किल्स 2022 कंपटीशन है इसमें भारत की रैंक इलेवेंथ रही है जो कि अब तक की सबसे बेस्ट रैंक है भारत द्वारा जो अचीव की गई। वर्ल्ड स्किल्स कंपटीशन की बात करें एक लार्जेस्ट स्किल कंपटीशन है और हर दो साल में ये एक बार आयोजित होता है। इसे वर्ल्ड स्किल्स इंटरनेशनल कंडक्ट कराती है।
In which city was the national handicraft exhibition Gandhi Weavers Fair organised? राष्ट्रीय हस्तशिल्प प्रदर्शनी गांधी बुनकर मेला किस शहर में आयोजित की गई? सही आंसर ऑप्शन बी है कोलकाता। आपको जाना चाहिए नेशनल हैंडीक्राफ्ट एग्जीबिशन गांधी बुनकर मेला ये कोलकाता वेस्ट बंगाल में शुरू हो चुका है under the initiative of the Union Ministry of Textiles. The main aim is to increase the marketing of khadi textiles across the country and to generate people's interest in khadi products. Technical Superintendent of the Ministry's Weaver Service Centre N S Patel ने इस फेयर को इनॉग्रेट किया है। PM Narendra Modi launched 511 Pramod Mahajan Gramin Kaushalya Vikas Kendra in which state? PM Narendra Modi ने किस राज्य में 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्र लॉन्च किए? सही आंसर ऑप्शन सी महाराष्ट्र है। आपको जानना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्र लॉन्च किए हैं। ये जो स्किल डेवलपमेंट सेंटर हैं ये बीजेपी के एक लीडर रहे पहले, अब तो नहीं है, बीजेपी के लीडर रहे प्रमोद महाजन, ठीक है। इनकी जो है इन, इनको कह सकते हैं मर्डर कर दिया गया था, इनकी हत्या कर दी गई थी भाई के द्वारा, तो इन्हीं के नाम पर ये स्कीम जो है चालू की गई है across 34 rural districts of Maharashtra. These centers will conduct skill development training programs across various sectors to provide employment opportunities to rural youth. As per the FICCI survey, Indian economy is projected to grow at what percent in fiscal year 24? FICCI सर्वेक्षण के अनुसार फिस्कल ईयर 24 में भारतीय अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत की दर से बढ़ने का अनुमान है? सही आंसर ऑप्शन बी है 6.3%। आपको जानना चाहिए जो इंडियन इकोनॉमी है ये 6.3% से ग्रो करेगी फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, ऐसा कहना है Federation of Indian Chambers of Commerce Industry यानी कि फिक्की द्वारा जारी इकोनॉमिक आउटलुक सर्वे में। इन्होंने बताया कि जो एग्रीकल्चर एंड एलाइड एक्टिविटीज़ हैं ये स्लो डाउन हो जाएगी, 4% से स्लो होकर 2.7% हो जाएगी। वहीं जो इंडस्ट्री है 5.6% से ग्रो करेगी और सर्विस सेक्टर 7.3% से ग्रो करेगा। सर्वे ने यह भी कहा है कि जो सीपीआई बेस्ड इन्फ्लेशन है ये 5.5% रहेगी फिस्कल ईयर 24 में। Manmohan Singh Gill who passed away recently was the former chief of which agency? Manmohan Singh Gill जिनका हाल ही में निधन हो गया किस एजेंसी के पूर्व प्रमुख थे? सही आंसर ऑप्शन सी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। देखिए former chief election commission of India 1996 से 2001 के बीच में चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे मनमोहन सिंह गिल, इनका हाल ही में निधन हो गया है 87 की एज में। इन्हें पद्म विभूषण जो कि कंट्री का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है ये भी दिया गया था साल 2000 में। उसके बाद इन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन किया था और राज्यसभा के लिए भी ये चुने गए थे साल 2004 में। एक और ऑबिचुरी देख लेते हैं। Malayalam film producer and director of Mathrubhumi group of publication P V Gangadharan, इनका हाल ही में कोझिकोड में निधन हो गया है 80 की एज में।
Which financial institution has approved 181 million US dollar loan to build quality infrastructure in Ahmedabad's peri-urban areas? किस वित्तीय संस्थान ने अहमदाबाद के उप शहरी क्षेत्रों में गुणवत्तापूर्ण बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए एक सौ इक्यासी मिलियन यूएस डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन बी है एडीबी। देखिए, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अहमदाबाद सिटी गुजरात में quality infrastructure and services build करने के लिए, ताकि जो अर्बन लिवेबिलिटी एंड मोबिलिटी है पेरी अर्बन एरियाज में वो इम्प्रूव हो सके, इसके लिए 181 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। ADB will help strengthen the capacity of the Ahmedabad Urban Development Authority and urban local bodies in technology-based urban planning, including climate change and disaster resilience infrastructure that promote environmental and social safeguards, gender equality and social inclusion. बाकी आपको मैंने पहले भी कई बार बताया कि एडीबी की स्थापना 1966 में हुई थी, 68 इसमें मेंबर है। What is the female labour force participation rate in India in 2020 in 2022-23 as per the periodic labour force survey? आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण के अनुसार 2022-23 में भारत में महिला श्रम बल भागीदारी दर क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है 37%। आपको जाना चाहिए कि हाल ही में नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस एनएसओ द्वारा periodic labour force survey annual report 2022-23 जारी की गई है, जो कि जून 2022 से जून 2023 के बीच जो periodic labour force survey conduct किया गया उस पर आधारित है। इसमें बताया गया है कि जो female labour force participation rate है कंट्री में वो इम्प्रूव हुआ है 4.2 परसेंटेज पॉइंट से और 2023 में 37% रहा है। वहीं male labour force participation rate 78.5% रहा है। Overall labour force participation rate जो है 57.9% रहा। अर्बन की बात करें 50.4%, रूरल की 60.8%। एनएसओ ये जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे है इसको अप्रैल 2017 से ही लॉन्च करता आ रहा है। Which city's Mahila Thana has become India's first women-centric police station to be certified by the ISO? किस शहर का महिला थाना आईएसओ द्वारा प्रमाणित होने वाला भारत का पहला महिला केंद्रित पुलिस स्टेशन बन गया है? सही आंसर ऑप्शन बी भोपाल है। आपको जाना चाहिए भोपाल का महिला थाना ये हमारे देश का first women centric police station बन गया है, जिसे आईएसओ यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन द्वारा सर्टिफाई किया गया है। भोपाल महिला थाना ने जो है पिछले तीन साल में इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी काम किया है और ये भोपाल का दूसरा आईएसओ सर्टिफाइड पुलिस स्टेशन भी बन गया है। पहला यहाँ पर भोपाल में मिस रोड पुलिस स्टेशन है, ठीक है। वैसे ओवरऑल तो दूसरा है, लेकिन अगर हम कंट्री में वुमेन सेंट्रिक पुलिस स्टेशन की बात करें तो पहला है जिसे आईएसओ सर्टिफाइड किया गया है।
The International Organization of Standardization presented its certificate to the police station. आपको बता दें तीन साल के लिए सर्टिफिकेट इशू किया गया है आईएसओ के द्वारा। What is India's rank in the global pension index 2023? वैश्विक पेंशन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 45। टॉप 10 की लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको जानना चाहिए कि ग्लोबल पेंशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक 45 है आउट ऑफ 47 कंट्रीज। जब पिछले साल ये लॉन्च किया गया था 2022 में, तब भारत की रैंक 41 थी आउट ऑफ 44 कंट्रीज। तो ड्रॉप हुई है रैंक यहाँ पर, 45 पर भारत पहुंच गया है। आपको बता दिए फिफ्टींथ एनुअल इंडेक्स रहा जिसे United States based consulting company Mercer और not for profit organisation C F institute द्वारा जारी की गई है। इसमें तीन सब इंडिसेस हैं, एडिक्वेसी, सस्टेनेबिलिटी एंड इंटीग्रिटी, ठीक है, और 50 से ज़्यादा इंडिकेटर्स हैं जिस पे 47 कंट्रीज़ को रैंक किया गया है। इंडिया का स्कोर जो है 44.4 लास्ट ईयर था और अब बढ़कर थोड़ा सा 45.9 हो गया है। The report primarily attributed this to an improvement in the adequacy sub index. तो भारत का जो एडिक्वेसी सब इंडेक्स है उसमें थोड़ा सा बढ़ोतरी हुई है, इसलिए भारत का ये जो स्कोर है ये भी बढ़ा है। द नीदरलैंड्स ये टॉप पोजीशन पर है इस इंडेक्स में, 85 इसका स्कोर है। उसके बाद फिर आइसलैंड है, फिर डेनमार्क, फिर इसराइल और फिर ऑस्ट्रेलिया। इस इंडेक्स में लास्ट पोजीशन पर अर्जेंटीना है जिसका स्कोर 42.3 है। What is the name of the third Project 15B stealth guided missile destroyer recently delivered to the Indian Navy? हाल ही में भारतीय नौसेना को सौंपे गए तीसरे project 15B stealth guided missile विध्वंसक का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है इम्फाल। आपको जाना चाहिए यार्ड 12706 इम्फाल, ये प्रोजेक्ट 15B के तहत बना third stealth guided missile destroyer है। इसको मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा बनाया गया है और हाल ही में इंडियन नेवी को डिलीवर किया गया है। आपको जाना चाहिए ये जो प्रोजेक्ट 15B है इसके तहत चार स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डेस्ट्रॉयर बन रहे हैं और इन्हें नाम दिया गया है विशाखापट्टनम क्लास डेस्ट्रॉयर। तो अगर आपसे क्लास पूछ ली जाए तो आंसर होगा विशाखापट्टनम क्लास। अगर हम इस विशाखापट्टनम क्लास डेस्ट्रॉयर के बारे में बात करें तो इसका नाम है पी फिफ्टीन ब्रेवो क्लास या फिर पी फिफ्टीन बी आप शॉर्ट में कह सकते हैं, बी का मतलब है ब्रेवो। तो ये इंडियन नेवी के लिए बनाए जा रहे हैं और ये जो विशाखापट्टनम क्लास है ये अपग्रेड वर्जन है इससे पहले जो कोलकाता क्लास थी उसका।
इन्हें डिज़ाइन किया है वारशिप डिज़ाइन ब्यूरो द्वारा और टोटल फोर शिप्स बनाई जाएंगी मझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा under the make in India initiative. अब आपको ये जानना चाहिए कि जो ये पी फिफ्टीन बी डेस्ट्रॉयर्स हैं, इनका जो नाम है वो मेजर जो बड़ी इंडियन सिटीज़ हैं उनके नाम पर रखा गया है, जो हिस्टोरिकल एंड कल्चरल कनेक्शंस है जिनका। देखिए विशाखापट्टनम है पहली, दूसरी है मुर्मुगांव, तीसरी है इम्फाल जो कि अब लॉन्च की गई है, चौथी है सूरत। तो विशाखापट्टनम और मुर्मुगांव तो पहले ही लॉन्च की जा चुकी हैं, डिलीवर की जा चुकी हैं। इम्फाल अब डिलीवर हो चुकी है, अब बची है केवल सूरत। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश की सिटी विशाखापट्टनम, गोवा की मुर्मुगांव, मणिपुर की इम्फाल और गुजरात की सूरत। आपको बता दें 2024 तक ये सभी एक्टिव हो जाएंगे। Who has broken Yuvraj Singh's record of the fastest T twenty fifty by an Indian? किसी भारतीय द्वारा सबसे तेज टी ट्वेंटी अर्धशतक का युवराज सिंह का रिकॉर्ड किसने तोड़ा? सही आंसर ऑप्शन बी है आशुतोष शर्मा। आपको जानना चाहिए रेलवेज के middle order batsman Ashutosh Sharma, इन्होंने युवराज सिंह का जो रिकॉर्ड है फास्टेस्ट टी ट्वेंटी फिफ्टी का, उसको तोड़ दिया है। तो इन्होंने 11 बॉल पर अपनी जो 50 है वो पूरी की अरुणाचल प्रदेश के अगेंस्ट खेलते हुए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में। युवराज सिंह आप सभी जानते हैं ये रिकॉर्ड पिछले 16 साल से अपने पास रखे हुए थे और इन्होंने 12 बॉल पर 50 जड़ी थी इंग्लैंड के खिलाफ जब पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला गया था साल 2007 में। Who launched Apna Chandrayaan web portal? Apna Chandrayaan web portal किसने लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है धर्मेंद्र प्रधान। आपको जानना चाहिए Union Minister for Education and Skill Development and Entrepreneurship Dharmendra Pradhan, इन्होंने एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है अपना चंद्रयान। इस वेब पोर्टल में जो है एक्टिविटी बेस्ड सपोर्ट मटेरियल है, जैसे कि क्विज हो गया, पजल्स हो गए स्कूल स्टूडेंट्स के लिए, और ये सभी मिशन चंद्रयान थ्री से संबंधित है। इस पोर्टल को डेवलप किया है एनसीईआरटी के द्वारा under the aegis of the Department of School Education and Literacy, Ministry of Education. एक और Current Affairs आपको जानना चाहिए, Secretary Ministry of Electronics and Information Technology S Krishnan, इन्होंने रोबोटिक्स प्रोसेस ऑटोमेशन लैब को हाल ही में इनोग्रेट किया है एनआईएलआईटी गोरखपुर में। Who penned a Garba song titled Madi? Madi नामक गरबा सॉन्ग किसने लिखा है? सही आंसर ऑप्शन डी है नरेंद्र मोदी। आपको जानना चाहिए नवरात्रि के अवसर पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक नया गरबा सॉन्ग जिसका टाइटल माड़ी है इसको रिलीज किया है। इन्हीं के द्वारा ये लिखा गया है। इसे गाया है दिव्या कुमार ने और कंपोज किया है मीत ब्रोज ने।
When is the World Anaesthesia Day celebrated? विश्व एनेस्थीसिया दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा October 16। आपको जाना चाहिए वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे हर साल 16 October को मनाया जाता है। 16 October 1846 को एनेस्थीसिया पहली बार यूज़ किया गया था। इसका फर्स्ट सक्सेसफुल डिमॉन्स्ट्रेशन जो है विलियम थॉमस ग्रीन मॉर्टन द्वारा किया गया था Massachusetts General Hospital Boston M A U S A में। वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे 2023 का थीम रहा एनेस्थीसिया एंड कैंसर केयर। आपको जानना चाहिए 16 October को ही वर्ल्ड स्पाइन डे भी मनाया जाता है। साल 2023 में वर्ल्ड स्पाइन डे का थीम रहा move your spine. PM Narendra Modi inaugurated India's first regional rapid transit system RRTS in which city? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में भारत के पहले क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश। आपको जानना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर को इनॉग्रेट किया है साहिबाबाद रैपिडेक्स स्टेशन पर, जो कि गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है। साथ ही इन्होंने नमो भारत रैपिड एक्स ट्रेन को भी हरी झंडी दिखाई है, जो कि साहिबाबाद को दुहाई डिपो से कनेक्ट करती है। इसी के साथ भारत में रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का जो है आगाज हो गया है। साथ ही पीएम मोदी ने East West corridor of Bengaluru metro के टू स्ट्रेचेस को भी देश को समर्पित किया। जो ये 17 किलोमीटर का प्रायोरिटी सेक्शन है दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर का, ये साहिबाबाद को दुहाई डिपो से कनेक्ट करता है और स्टेशंस पड़ते हैं इसमें साहिबाबाद, कुलधार और दुहाई। इसकी आधारशिला 8 मार्च 2019 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा ही रखी गई थी। आपको जाना चाहिए 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है इस आरआरटीएस की। ये एक ट्रांसफॉर्मेशनल रीजनल डेवलपमेंट इनिशिएटिव है जो कि high speed train connectivity provide कराता है इंटरसिटी, ठीक है, हर 15 मिनट में, और आने वाले टाइम में हर 5 मिनट में जो है ये जो सिस्टम है ये आपको प्राप्त होगा। मतलब जो ये रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है हर 5 मिनट में उपलब्ध होती रहेगी। टोटल 8 आरआरटीएस कॉरिडोर्स आइडेंटिफाई किए गए हैं जो कि एनसीआर में बनेंगे, जिनमें से 3 कॉरिडोर को जो है प्रायोरिटाइज किया गया है फेज 1 में। एक तो है दिल्ली गाजियाबाद मेरठ कॉरिडोर, दूसरा है दिल्ली गुड़गांव एसएनबी अलवर कॉरिडोर, तीसरा है Delhi Panipat corridor. Which state government launched LACCMI scheme? किस राज्य सरकार ने LACCMI योजना शुरू की? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा उड़ीसा। आपको जानना चाहिए उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, इन्होंने LACCMI scheme यानी कि लोकेशन एक्सेसिबल मल्टी मॉडल इनिशिएटिव को लॉन्च किया है मलकानगिरी से। इसके तहत बस के द्वारा जो पंचायत है और जो ब्लॉक हेडक्वार्टर्स हैं उनको डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से कनेक्ट किया जाएगा। उड़ीसा की बात करते हैं, कैपिटल भुवनेश्वर है। गवर्नर यहाँ के रघुबर दास हैं, बिल्कुल अभी इनकी अपॉइंटमेंट हुई है हाल ही में। चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक हैं।
Which of the following has become the first Russian bank to register with SEBI as a foreign portfolio investor FPI? निम्नलिखित में से कौन विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक के रूप में सेबी के साथ पंजीकृत होने वाला पहला रूसी बैंक बन गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है सबेर बैंक। देखिए सबेर बैंक ऑफ रशिया ये फर्स्ट रशियन बैंक बन गया है जो इंडियन मार्केट रेगुलेटरी यानी कि सेबी के साथ as a foreign portfolio investor register हुआ है। ठीक है, ऐसा डेटा जो है उपलब्ध है नेशनल स्टॉक डिपॉजिटरी की वेबसाइट पर। सबेर बैंक ये रशिया का स्टेट ओन्ड बैंक है, ऑलरेडी भारत में इसकी प्रेजेंस है और ये अब सेबी के साथ कैटेगरी वन एफपीआई लाइसेंस के तौर पर रजिस्टर हो चुका है। FPI with category one licence ये इनको जो है थोड़े कम जो है लीनियंट मतलब less lenient beneficial ownership disclosures follow करने पड़ते हैं और ओवरसीज डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स को भी ये सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको जानना चाहिए कि कैटेगरी वन एफपीआई रजिस्ट्रेशन ये केवल गवर्नमेंट और गवर्नमेंट रिलेटेड फॉरेन इन्वेस्टर्स और रेगुलर एंटिटीज़ को दिया जाता है, जैसे कि banks, sovereign wealth funds, investment trust, pension funds, asset management companies. Union Minister Rajeev Chandrasekhar inaugurated Heartland Tripura in partnership with which organisation? केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने किस संगठन के साथ साझेदारी में हार्टलैंड त्रिपुरा का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है डेलोइट इंडिया। देखिए राजीव चंद्रशेखर ये कि Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship, Electronics and Information Technology हैं। इन्होंने हाल ही में हार्टलैंड त्रिपुरा इस प्रोजेक्ट को इनोग्रेट किया है ताकि जो यूथ है त्रिपुरा में उनको स्किल डेवलपमेंट इम्पार्ट किया जा सके। ये प्रोजेक्ट डेलोइट इंडिया के साथ पार्टनरशिप में किया गया है। साथ ही अगरतला का जो National Institute of Electronics and Information Technology यानी कि एन आई ई एल I T वो भी इस प्रोजेक्ट में जुड़ा हुआ है। The Heartland Tripura project will deliver a specific set of skill development certification courses through NIELIT Agartala for the state. Select professionals will also have the opportunity to be selected in internships, which could lead to promising jobs prospects after they successfully complete the certification and internship requirements. When is the Police Commemoration Day observed in India? Bharat में पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन डी है October ट्वेंटी फर्स्ट। आपको जानना चाहिए हर साल 21 अक्टूबर को पुलिस कमेमोरेशन डे मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1959 में चाइनीज़ अटैक के कारण 10 सीआरपीएफ जवान हमारे शहीद हो गए थे। लद्दाख के हॉट स्प्रिंग एरिया की ये बात है, ठीक है। तो इन्होंने जो है अपनी जो है लाइन ऑफ ड्यूटी पर रहते हुए वह शहीद हो गए। इस इंसिडेंट के बाद जनवरी 1960 में एक रेजोल्यूशन पास किया गया जो Inspector Generals of Police of States and Union Territories की एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है उस दौरान कि 21 अक्टूबर को हम पुलिस कमेमोरेशन डे मनाएंगे।
Who has become the third Indian to beat Magnus Carlsen in classical chess? Classical शतरंज में, माफ़ कीजिएगा हिंदी में शास्त्रीय जो है लिखा गया, क्लासिकल शतरंज में मैग्नस कार्लसन को हराने वाले तीसरे भारतीय कौन बन गए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है कार्तिकेयन मुरली। देखिए 24 साल के इंडियन चेस ग्रैंड मास्टर जो कि तंजावुर तमिलनाडु से आते हैं, कार्तिकेयन मुरली, इन्होंने world number one player Magnus Carlsen को क्लासिकल चेस में हरा दिया है। और ये कतर मास्टर्स की बात है, कतर मास्टर्स में ये खेला गया और ये केवल तीसरी दफ़ा है जब किसी इंडियन प्लेयर ने जो है कार्लसन को हराया है क्लासिकल गेम में। इससे पहले 2005 में पेंटला हरिकृष्णन ने हराया था और उसके बाद फिर विश्वनाथन आनंद ने भी इनको हराया हुआ है। बेसिकली चेस कई तरह के होते हैं, इसमें से क्लासिकल गेम भी होता है। क्लासिकल गेम में क्या है, काफ़ी लंबा गेम चलता है, टाइम ज़्यादा मिलता है मूव करने के लिए, अपने मूव्स चलने के लिए, ठीक है, और सात आठ घंटे भी चल जाता है ये गेम। फिर एक आता है वो रैपिड भी आता है, रैपिड जो है जल्दी ख़त्म हो जाता है, दो तीन घंटे में हो जाता है। ब्लिट्स भी आता है, एक ब्लिट्स टाइप का चेस होता है, मतलब प्रकार है इसके, पूरा जो है खेल घड़ी का है कि कितनी देर चलेगा, कितना टाइम आपको मूव के लिए मिलता है अपने, तो कभी-कभी दस मिनट में भी आपको अपना मूव चलना पड़ता है इस तरह से, ठीक है। तो क्लासिकल गेम थोड़ा लंबा चलता है, सात सात आठ आठ घंटे भी चल जाता है। Doctor Michael Debabrata Patra, deputy governor RBI, inaugurated the sub office of the Reserve Bank in which city? RBI के deputy governor doctor Michael Debabrata Patra ने किस शहर में रिजर्व बैंक के उप कार्यालय का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन सी है ईटानगर। देखिए डॉक्टर माइकल देवव्रत पात्रा जो कि deputy governor Reserve Bank of India के, इन्होंने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का सब ऑफिस इनोग्रेट किया है ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में। इसी के साथ इस ऑफिस के खुलने के साथ ही अब जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसकी उपस्थिति सभी सातों स्टेट्स में है जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में है भारत की, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा। आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में 2.50 करोड़ रुपए की monetary penalty L and T finance limited पर लगाई है for non compliance with certain provisions of the non banking finance company, systemically important non deposit taking company and deposit taking company directions 2016. The RBI has imposed a monetary penalty of what amount on the Chapi Nagrik Sahakari Bank Limited Gujarat? RBI ने तो चापी नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड गुजरात पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? सही आंसर ऑप्शन ए है वन लाख रुपीस। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है चापी नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड बनासकांठा गुजरात पर for non compliance with the directions issued by RBI on loans and advances to directors, relatives and firms concern in which they are interested.
साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने दो लाख की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है वाटनगर नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड गुजरात पर। आरबीआई ने तीन लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है पीपल्स कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड डो डोलका गुजरात पर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने दो लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है महिला कोऑपरेटिव बैंक महिला कोऑपरेटिव नागरिक बैंक भरूच गुजरात पर। साथ ही आरबीआई ने छह लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Surat national cooperative bank limited Gujarat पर। Which bank launched Mukkanur mission under Swachh Bharat Abhiyan? Swachh Bharat Abhiyan के तहत किस बैंक ने मुक्कनूर मिशन लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन सी है फेडरल बैंक। देखिए फेडरल बैंक ने मुक्कनूर मिशन को लॉन्च किया है स्वच्छ भारत अभियान के तहत। आपको बता दें ये जो अभियान है ये मुक्कनूर विलेज ये एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में आता है और जो फेडरल बैंक के फाउंडर रहे हैं के पी हॉर्मिस, इनका बर्थ प्लेस है। तो के पी हॉर्मिस की एक सौ छठवीं बर्थ एनिवर्सरी के मौके पर यह मुक्कनूर मिशन लॉन्च किया है जो कि एक स्वच्छ भारत अभियान का हिस्सा है। The bank adopted a comprehensive plan of digitizing the entire village as well as cleanliness drive that includes waste management, tree plantation, community development, renewable energy projects, etc. that will be implemented in stages. इस प्रोग्राम को जो है मुक्कनूर मिशन जो इसका नाम है, इसको लॉन्च किया गया फेडरल बैंक के एमडी एंड सीईओ श्याम श्रीनिवासन के द्वारा। फेडरल बैंक के बारे में आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स अलुवा कोची केरल में है और टैगलाइन है your perfect banking partner. Which organization received UNCTAD International Standards for Accounting and Reporting ISAR Honors? किस संगठन को लेखांकन और रिपोर्टिंग के लिए अंकटेड अंतर्राष्ट्रीय मानक सम्मान प्राप्त हुआ? सही आंसर ऑप्शन बी है आईसीएआई। देखिए United Nations conference conference on trade and development यानी कि अंकटेड, इन्होंने international standards for accounting and reporting honours के सिक्स सिक्स एडिशन के जो विनर्स हैं उनको जो है सम्मानित किया है during the eighth world investment forum Abu Dhabi UAE. तो in institute of chartered accountants of India यानी कि आईसीएआई, इनका जो सस्टेनेबिलिटी इनिशिएटिव है इसको यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर दिया गया है amongst 70 initiatives received from around the world. Which agency has developed Vidya Samiksha software Sagar से सारांश? विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश किस एजेंसी ने विकसित किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है सीबीएसई। देखिए central board of secondary education यानी कि सीबीएसई, इन्होंने विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश को लॉन्च किया है as part of the Vidya Samiksha Kendra for amplifying data based decision making. Vidya Samiksha software of CBSE aims to leverage data and technology to bring a big leap in decision making and governance. This software covers data from more than 28,000 CBSE schools, over 13 lakh teachers and approximately 3 crore students.
GITEX Global 2023 kicked off in which city? GITEX Global 2023 किस शहर में शुरू हुआ? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा दुबई। देखिए जीटेक्स ग्लोबल 2023 जो कि एक फाइव डेज का एक्स्ट्रा वेगेंसा या फिर आप एक तरह का एग्जीबिशन कह सकते हैं, और इसका थीम है the year to imagine AI in everything. ये दुबई में हाल ही में शुरू हुआ है और जो लेटेस्ट इनोवेशंस हैं, ट्रेंड्स हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, क्लाउड कंप्यूटिंग में, वेब 3.0 में, साइबर सिक्योरिटी में, क्लाइमेट टेक्नोलॉजी में, अर्बन डेवलपमेंट में, वो सब यहाँ पर प्रदर्शित किए गए हैं। इंडियन पवेलियन भी यहाँ पर बनाया गया है और इसे लॉन्च किया गया NASSCOM telecommunication equipment and services export promotion council, TEPC, electronics and computer software export promotion council के द्वारा। आपको दुबई से संबंधित एक और Current Affairs जानना चाहिए कि दुबई में gender balance and four I R workshop हाल ही में हुई है और इसी दौरान फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में जो है, जो इनोग्रल फ्रेमवर्क है जेंडर बैलेंस के लिए, ये यहाँ पर लॉन्च किया गया है। ये जो gender balance and four I R workshop है, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो एनुअल मीटिंग होती है ग्लोबल फ्यूचर काउंसिल्स की, इसके तहत लॉन्च किया गया है। कहाँ पर? दुबई में। This framework is a partnership between the UAE Gender Balance Council and the Center for the Fourth Industrial Revolution UAE. What is India's rank in the Global Remote Work Index? Global Remote Work Index में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 64। देखिए आउट ऑफ 108 कंट्रीज भारत की रैंक 64 है यदि हम ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स की बात करते हैं। This decline can be attributed primarily to India's subpar digital and physical infrastructure and social safety. देखिए जो एक ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स है इसको पब्लिश किया गया है साइबर सिक्योरिटी फर्म नॉर्डलेयर के द्वारा और इसमें फोर की क्राइटेरिया के बेस पर कंट्रीज़ को रैंक किया गया है। एक है साइबर सेफ्टी, दूसरा है इकोनॉमिक सेफ्टी, तीसरा है डिजिटल एंड फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, चौथा है social safety. Top ten countries की बात करें तो डेनमार्क पहले नंबर पर है, फिर Netherlands, Germany, Spain, Sweden, Portugal, Estonia, Lithuania, Ireland and Slovakia, ये टॉप टेन कंट्रीज हैं। एक सौ आठवें नंबर पर यानी कि लास्ट रैंक पर है अंगोला। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.